प्यार विद्यार्थियो आज हम स्टार्ट करेंगे साइंस का फर्स सेप्टर केमिकल रियक्शन्स एंड इक्वेशन्स रहसाइनिक अभिकिरियाएं और स्वमिकरण इस टोपिक को समझने से पहले आपको यह जानना जुरूरी है कि आखिरकार केमिकल रियक्शन होते क्या है रियसाइनिक अभिकिरिया हम किसे कहते है तो दोस्तो जो कोई भी चीज हम डेली लाइट में देखते हैं उससे जोड़िये इस चीज को अगर कोई भी ऐसी चीज जैसे दूद से दही बन रहा है वापिस पुरानी वस्था में नए आ सके तो उसे हम कहते हैं केमिकल रियक्शन यानि रसाइनिक अभिकिरिया तो दूद से दही बनना दही से दूद नहीं बन सकता न तो वो रसाइनिक अभिकिरिया है इसी परिकार अगर हम देखें मुम्बत्ती का जलना मुम्बत्ती जलती है तो जलने के पश्चाद धूआ और जो गैसीज है वो वायूमंडल में चले जाते हैं तो उस धूए और गैस से वापिस मुम्बत्ती को नहीं बनाया जा सकता आता है वे भी रसाइनिक अभिकिरिया है लेकिन जो मौम पिंगल करके नीचे गिर जाता है उस मौम से उस पिंगले हुए मौम से दुबारा मुम्बत्ती बनाई जा सकती है इसलिए मुम्बत्ती का जलना बहुतीक अभिकिरिया भी कहलाती है और रसाइनिक भी तो आज हम करने जा रहे हैं chemical reaction यानि की रहसाइनिक अभिकिरी आएं तो दोस्तो जो कोई भी चीज मार्केट में आती है उसे हम कहते है product आपके घर की परतेक वस्तू कोई powder ले लिजिए cream ले लिजिए किसी परकार का oil ले लिजिए सारी चीजें किसीने किसी से मिलकर बनती है तो जिन चीजों से मिलकर बन रसाइनिक अभिकिरिया यानि कि किसी भी अभिकिरिया में reactant यानि हिंदी में बोलते हैं अभिकारक हम यहाँ पर दोनों medium करवा रहे हैं ताकि दोनों तरह के विद्यारती इससे लाभानवीत हो सके तो reactant मींज अभिकारक और product मींज होता है उत्पाद तो वो सभी अभिकि है कि पुने उत्पाद से अभिकारक नहीं बन सकता दुबारा उसी रूप में वो चीज नहीं प्राप्त की जा सकती ऐसी समस्त अभिकिरियाए कहलाती है chemical reactions यानि रसाइनिक अभिकिरियाए तो प्यारे दोस्तों आपको यह समझना जुरूरी है कि आपको कैसे पता लगेग chemical reaction हो रहा है किस अधार पर हम यह कह सकते हैं कि chemical reaction टेक प्लेस अधार पर हम यह कह सकते हैं कि chemical reaction हुआ है तो चार चीज़े नोट कर लेना Change in state पदार्त की अवस्था में परिवर्तन अगर हो रहा है तो वो भी रसाइनिक अभीकिल्या के कारण हो सकता है वैसे पदार्त की अवस्था में परिवर्तन physical change भी है क्योंकि जैसे बरफ से पानी बन रहा हूं physical change है लेकिन अगर किसी में state change हो रही है और साथ में इन में से कुछ दो चार चीजे में आपको बता रहा हूँ इन में से कोई एक घटना घट रही है तो वो chemical reaction कहलाएगी वो घटना क्या? Evolution of gas, gas का निकलना अगर हम किसी चीज के अंदर दूसरा पदार्थ मिलाएं और उसमें से gas निकलने लग जाए तो उसे हम बोलेंगे chemical reaction इसके लावा change in temperature अगर एकदम से तापमान बढ़ने लगे किसी भी reaction में अगर एकदम से तापमान बढ़ने लगे अपने आप तूसरे हम बोलते हैं कि यहाँ पर भी chemical reaction यानि रसाइनी कभी की लिया हो रही है जैसे आपने देखा होगा हम white wash करते ही तो चूने के अंदर पानी मिलाते हैं पानी मिलाने पर क्या होना चाहिए? किसी चीज को ठंडा होना चाहिए लेकिन चूने में पानी मिलाने पर बहुत अधिक मात्रा में heat निकलती है उश्मा निकलती है तो इसे हम chemical reaction कह सकते हैं इसके इलावा चोथी जो चीज होगी वो क्या होगी? चेंज इन कलर रंग में परिवर्तन अगर हमने दो चीजों को आपस में मिलाया और उनके कलर में change आ गया तो वो केवल chemical reaction के कारण हो सकता है तो ये चार चीजे नोट कीजिए अगर ये चीजे अगर हो रही है या इन में से एक या दो चीज भी हो रही है तो वो chemical reaction कहलाएगी आगे बढ़ते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया किसी भी chemical reaction में reactant यानि अभी कारण से मिल करके क्या बनते हैं उत्पाद बनते हैं इसी अधार पर हम chemical reaction को निमलिखित भागों में बाढ़ सकते हैं The chemical reactions are of following types कौन-कौन सी type है chemical reaction की Number 1 combination reaction combination reaction हिंदी में हम इसको संयोजन अभिकिरिया कहते हैं संयोजन अभिकिरिया संयोजन अभिकिरिया combination reaction ऐसी अभिकिरियाएं जिसमें दो या दो से जादा अभिकारक मिल कर एक ही उत्पाद बनाएं when any reaction two or more reactant जैसे carbon or oxygen यहाँ पर कितने reactant है? एक carbon है और एक oxygen है तो अभिकारक कितने हुए दो? तो दो reactant मिलकर के इन्यानी reaction when two or more than two reactant are combined together to form single product परड़क्ट यहाँ पर एक ही है CO2, carbon dioxide तो ऐसी सारी अभिकिरिया हैं जिसमें दो या दो से अधीक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाएं उन अभिकिरियाओं को हम सयोजन अभिकिरिया कहते हैं और example आपके सामने है दोनों चीज़े नोट कर लीजिएगा second है decomposition reaction decomposition reaction decomposition reaction इसे हम बोलते हैं वियोजन अभिकिरिया वियोजन अभिकिरिया यानि कि वो सभी अभिकिरियाओं जिन में एक ही reactant है जैसे यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ reactant क्या है यानि अभिकारक कितना है केवल एक आप कैसे पता लगाएंगी एक है या दो है देखिए यहाँ पर कोई plus का sign नहीं है एक ही है reactant देखो अगर यहाँ पर मैं plus का sign देखकर के कोई दूसरा reactant लिखता तो हम मानते की एक और एक दो है लेकिन अभी यहाँ पर कोई plus का sign नहीं है इट मींज यहाँ पर एक ही reactant है और यह तूट करके वो अभिकिरियाओं जिन में एक कला भिकारक सिंगल reactant decompose into two or more than two product यहाँ पर देखिए कितने भागों में तूट गया यह दो भागों में CO2 calcium oxide और carbon dioxide यह क्या था यहाँ पर जो संग्मर्मर का बच्थर जिसे हम बोलते है calcium carbonate calcium carbonate decompose हुआ चुने में calcium oxide में और carbon dioxide में ऐसी अभिकिरिया को हम बोलते है वियोजन अभिकिरिया आए वो अभिकिरिया जिन में single reactant दो या दो से ज़्यादा product में तूट जाए उसे हम बोलते हैं वियोजन अभिकिरिया नमबर तीन पे चलते हैं displacement reaction हिंदे में हम इने बोलेंगे विस्थापन अभिकिरिया आए displacement reaction वो अभिकिरिया आए जिसमें कोई अधिक किरिया शिल्टतव कम किरिया शिल्टतव को उसके योगिक से विस्थापित कर दे यानि reaction in which more reactive element displace the less reactive element from its compound उसे हम बोलते हैं displacement reaction जैसे मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आख वो फार एक्जांपल zinc और copper sulfate की अगर reaction होती है तो प्यारे दोस्तों zinc यहाँ पर अकेला है और copper के साथ यहाँ पर क्या है sulfate है और zinc और copper की अगर मैं बात करूँ तो zinc copper से ज़्यादा reactive है आपको कैसे पता लगेगा कौन ज़्यादा कौन कम तो मैं यहाँ पर एक series बनाऊँगा ताकि आपको पता लग सके कि इन में से ज़्यादा reactive कौन है कम reactive कौन है तो zinc और copper sulfate की जो reaction होती है उसमें copper के पास जो sulfate है उसको ले जाता है zinc तो यहाँ पर बन गया zinc sulfate प्लस copper तो ऐसी अभिकरियाओं को हम बोलते हैं विस्थापन अभिकरिया यानि displacement reaction प्यारे विद्यार्थियों displacement reaction कब होगी और कब नहीं होगी उसके लिए आपको यह पता होना जुरूरी है कि वो जो element जिसके साथ reaction हो रही है वो कम reactive है या जादा है आप इसको समझने के लिए एक example लीजी माल लीजी दो पहलवान कुस्ती लड़ रही है एक strong है काफ़ी ताकतवर है जोन सीना की तरह है और एक काफ़ी कमजोर है तो शोन माइकल की तरह है आप ले सकते हैं WWE आप देखते हैं या पहलवानों की comparison आप कर सकते हैं यानि कि एक शाक्षी मलिक है और एक किसी दूसरे देश की पहलवान है तो दोनों के बीच जो कुस्ती हो रही है तो संभावना किस के जितने की है जो ज़्यादा ताकतवर है यही यहाँ पर होता है displacement reaction में पर आपको कैसे पता लगेगा कि कौन ज़्यादा ताकतवर, कौन कम किस की ranking कितनी है तो उसके लिए आप एक सिर्यस याद कर लीजिए इस परिकार से यह मैंने ranking बना दी elements की ranking जो आम तोर पर displacement reactions के अंदर आते हैं आप इसको याद करना है तो ऐसे भी कर सकते हैं याद कर सकते हैं ताकि आपको आसानी से यह टेवल आपको याद रहे तो जो सबसे reactive है यहाँ पर वो है lithium उसके बाद number आ रहा है potassium का नोट कर लीजेगा और यहाँ पर मैंने जो table बनाई है उसमें कम reactive है gold gold से भी कम होता है platinum लेकिन यह दो series है मैंने इसमें platinum को नहीं दिखाया आप दिखाना चाहें तो नीचे platinum भी लिख सकते हैं तो सबसे कम reactive यहाँ पर मैंने दिखाया gold सबसे high reactive दिखाया lithium यानि कि number one ranking पर stand कर रहा है lithium अब जो दो पहलवानों की गुस्ती हो रही है sodium के पास क्या है sulfate है और इसकी reaction होती है magnesium से sodium कहां पर है उपर magnesium कहां इससे नीचे तो यह reaction कभी भी नहीं होगी यह भी आपनी याद रखना है क्योंकि इस पर गारे question competitive में भी आते हैं और वहाँ पर हम confused हो जाती है हमें लगता है कि यह displacement reaction है यहाँ पर MgSO4 बन जाना चाहिए लेकिन प्यारे विद्यार्थियों जब तक आपको यह series याद नहीं होगी तब तक आप displacement reaction को नहीं समझ पाएंगी आपको यह series पता है तो आपको बताओगा magnesium तो भई sodium से कमजोर है यह sulfate को कैसे लेके जा सकता है ठीकि उसी प्रकार से जैसे class के अंदर दो बच्चे हैं और उनकी लडाई हो जाती है pencil के उपर कि यह मेरी pencil है दूसरा बच्चा कहता है यह मेरी है दोनों के लीच लडाई हो जाती है तो pencil वो बच्चा छीन लेता है जो ताकतवर होता है तो यहाँ पर वही चीज़ा sodium के पास pencil है यहाँ पर सुपोज कर लीजिए pencil means मैं यहाँ पर sulphate को बता रहा हूँ कि sodium के पास यह sulphate रूपी pencil है यह magnesium तब लेकर के जाएगा जब इससे ज़्यादा ताकत और होगा लेकिन इस series से हमें पता लग रहा है इस series को हम बोलते है reactivity series यानि कौन ज़्यादा reactive कौन कम उपर से नीचे जो reactivity है वो घट रही है तो sodium यहाँ stand करता है magnesium यहाँ करता है sodium जाया ताकत और है तो अपने पास से sulphate magnesium को कभी लेने नहीं देगा इसलिए यह reaction कभी होगी नहीं इसी परिकार अगला देखिए copper sulphate और यहाँ पर मैं ले लेता हूँ magnesium के साथ magnesium यहाँ पर है copper यहाँ पर है यानि magnesium copper से बहुत ज़्यादा ताकतवर है तो magnesium sulphate को अपने साथ ले जाएगा तो यहाँ पर क्या बनेगा magnesium sulphate plus copper as simple edge very good मेरे हिसाब से अब आप कभी भी नहीं भूलेंगे कि displacement reaction कब होगी और कब नहीं होगी आगे बढ़ते हैं चोथी जो type है उसको हम बोलते हैं double displacement reaction double displacement double displacement reaction यानि कि द्वी विस्थापन अभी के दिया आएं द्वी विस्थापन पहले वाले क्या थी विस्थापन और ये क्या है द्वी विस्थापन अभी के लिया आएं यानि कि वो सभी अभी के लिया आएं जिन में दोनों तरफ आइनों का आदान परदान हो यानि इसके पास जो चीज है वो दूसरा ले गया सुपोज करो मेरे पास pen है एक बच्चे के पास pencil है मैंने उसे pencil ले ली उसने मुझे pen ले लिया very simple जैसे आपको दिखाता हूँ करके देखी यहाँ पर sodium sulfate sodium के पास sulfate है barium के पास chloride है barium sorry barium note barium barium के पास क्या है chloride है तो sodium का जो sulfate है वो barium ले गया और barium के पास जो chloride है वो sodium ले गया तो दोनों का जो ions का आदान परदान अगर होता है तो ऐसे अभिकिरियाओं को हम बोलते हैं double displacement reaction यानि कि दिवी विस्थापन अभिकिरियाओं तो barium किसको ले गया भई sulfate को और sodium किसको ले गया chlorine को अब एक और बात में यहाँ पर बताना चाहता हूँ यह जो reaction है इसके अंदर जब हम sodium sulfate में barium chloride को डालते हैं तो जो हम जिस test tube के अंदर हम डालते हैं sodium sulfate को barium chloride में उस test tube के अंदर barium sulfate का एक चूरण जमा हो जाता है बिल्कूल baric chूरण जिसे हम बोलते हैं precipitate यह तीर की निशान से दिखाते हैं तीर का निशान का मतलब है कि इसके अंदर white color का precipitate जमा हो गया जिसे हिंदी में बोलते हैं अवक shape तो इसे लिए इन अभिकरियाओं को हम अवक shape पन अभिकरियाँ भी कहते हैं अवक shape पन अभिकरियाँ अगर paper में आता है अवक shape पन अभिकरियाँ किसे कहते हैं यानि precipitation reaction precipitation reaction तो प्यारे भी द्यारतियों आपने बिल्कूल दिक्कत नहीं माननी है reaction वही लिखनी है जो मैंने double displacement की रिखी अभिकरियाँ की आपने केवल क्या करना है definition को बदल देना है जैसे यहाँ पर लिखा था कि वे अभिकरियाँ जिनमें आइन exchange होता है या आइनों का अधान परदान होता है उसकी जगह पर आपने लिखना है वह अभिकरियाँ जिनमें out shape बनता है दोज reaction in which precipitate is formed is called as precipitate reaction और यही अभिकरियाँ आपने याँ पर लिखनी है बिल्कुल सेम तो यह थी हमारी reactions की type अब प्यारवी जैर्थियो आपको यह जानना जुरूई है कि कोई भी chemical reaction है उसमें जो भी reaction होता है जैसे अगर आपने देखा होगा चालिस किलो लड़ू बनवाने है तो वो कहता है कि भई ऐसा है साथ किलो घी लगेगा इसमें और दस किलो चीनी लगेगी दस और साथ सत्रा और बाकी जो 23 किलो है वो आटा या मैदा जो भी वो यूज़ करता है बेसन यूज़ करता है वो लगेगा तो हम कहते हैं कि भई चालिस किलो लड़ू बना रहा है और एकेवल टेइस किलो ही बेसन यूज़ कर रहा है तो प्यारे विद्यार्थियों वो भी रसायनी कभी किरिया का यूज़ करता है कि जो भी चीज़ हम मिलाते है उनका जो टोटल वेट है जो टोटल वेट है रियक्टेंड का यानि अभी कारक का वो प्रोड़क्ट के टोटल वेट के बराबर होता है यानि कि अगर हम सुपोस्कुर। साथ किलो गी मिलाते हैं तेरा किलो चीनी मिलाते हैं तेरा और साथ बीस तो बेसन बीस किलो बनेगा तो लड़ू कितने किलो बनेंगे 40 किलो जितने अभी कारक हम लेंगे उत्पात जो है उसके वेट के बराबर ही बनेगा इसे साइस की भासा में बोला जाता है द्रवेमान सरक्षन का नियम यानि कि जैसे आप फिलोस्पी में पढ़ते हैं कि आत्मा अजर अमर है ने कभी नस्ट होती है ने कभी पैदा होती है इसी परकार पदार्थवी अजर अमर है वो ने कभी पैदा होते हैं वो केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदलते हैं इसे हम बोलते हैं, law of conservation of mass, यहाँ पर हमने अगर 40 किलो के पदार्थ लिये, तो लड़ू जो है, वो भी 40 किलो बनेंगे, तो इसे के लिए हम क्या करती हैं, कोई भी रसाइनी कभिकिरिया है, जब तक वो दोनों तरब बराबर ने हो, तब तक वो सही रसाइनी कभिकिरिया, यानि कि संतुलित रसाइनी कभिकिरिया, balanced chemical reaction नहीं की जा सकती, तो इसी लिए किसी भी chemical reaction को क्या करना पड़ता है प्यारी विद्धार्थियो, balance, chemical reaction should be balanced, यानि संतुलित करना आवश्यक है, अगर ये question आता है कि किसी भी रहसायनिक अभी किरिया को संतुलित करना क्यों आवश्यक है, तो आपने यही बताना है कि पदार्थ जो दरवेमान स् है, law of conservation of mass, उसके मताबिक जितने reactant होंगे, उसी के अनुपात में product बनेंगे, यानि अभी कारक जितने होंगे, उतने ही उत्पात बनेंगे, इसी लिए दोनों साइड को balance करना जरूरी है, तो balance कैसे किया जाता है, ये हम आज आज आपको सिखाता हूँ, देखे कोई भी आइरन में water मिलाया, लोहे के अंदर water, तो यहाँ पर बना iron oxide, F3O4, और यहाँ पर बन गया H2, hydrogen, अगर इस अभी करिया को ध्यान से देखो, तो यहाँ पर iron कितनी है, एक, यहाँ पर iron कितनी है, तीन, तो इसका मतलब यह अभी करिया balance नहीं है, तो balance करने का बिल्कुल असा तरीका बदायेता हूं, बहुत सारे भी द्याती है, जो balance कर ही नहीं पाते, क्योंकि easy method से उनको बदाया नहीं जाता है, यह समझ नहीं जाता है, बदाने क्या करने है, तो मैं आपको बहुत easy method बदायेता हूं, line लगा लीजे, बीच में इधर लिख लिए right hand side, और इधर लि एक यहाँ पर F5 है, एक यहाँ पर हाइड्रोजन है, और एक यहाँ पर oxygen है, अब देखो एधर F5 कितने है, 1, यहाँ लेक लिजे 1, hydrogen कितने है, 2, यहाँ लेक लिजे 2, oxygen कितने 1, उधर F3, oxygen 4 और hydrosan 2, अप देखी balance कहा है, balance तो है यह नहीं ना, तो आप इसको balance करने के दिब्बे में बंद कर लो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बैलस करने के लिए क्या करते हैं, इधर तीन है जी, लो सर यहां तीन लगा दिया होगी, जी बैलस आयरेंट हो गए, लेकिन गलत है, इस तरह से हम इसको बैलस नहीं कर सकते, तो इस चीद से बचने के लिए आप क्य लगाना है बैलस करने के लिए वो इस धिब्बे के आगे लगाना है, clear, तो जैसे एप्टिक यहां पर कितने तीन, यहां पर कितने एक, तो यहां पर लगा दो तीन, धिब्बे के आगे याद रखना, यह होगे बैलस, बाकी चीज़ा भी बैलस नहीं है, हाइडरोन यहां दो है यहां भी 2 है उक्सिजन यहां एक है यहां 4 है तो मैं यहां पर क्या करूँ चयार लगा दूं चयार लगा लिया four को जब उक्सिजन से मल्टीप्लाई किया तो four into one कितना हो गया four, तो oxygen यहां पर हो गया four, लेकिन इस चयार के लगाने से हाइड्रोजन कितने हो गए फोर इंटू टू एट यानि एक चीज को हमने बैलेस किया तो दूसरी चीज गड़बड हो गई कोई बात नहीं इधर देख लेते हैं बैलेस इधर कर देंगे अब हाइड्रोजन यहाँ पर दो है तो यहाँ आगर यहाँ आपर मैं चार लगाता ह हूँ तो फोर इंटू टू कितने हो गए एड्र आप यहाँ पर तीनों चीजे बैलेस हैं इसलिए मैं आपको कहता हूँ जब भी कोई चीज बैलेस करें आप कोई भी डिजिट लगाएं वो इस डिब्बे के आगे लगाएं इसलिए मैंने इनको डिब्बे में बंद किया आप कभी भी बैलेस करना गलत नहीं करेंगी तो प्यारे विज्यार्चियों नेक्स्ट टोपिक की तरफ चलते हैं इससे फ्टर का वो है ओक्सीडेशन एंड रिडक्शन ओक्सीडेशन एंड रिडक्शन हिंदी में हम इसको बोलते हैं उप्चेल तथा अप्चेल आप जै जिसमें उक्सीजन ली जाए जैनी जिस भी रिडक्शन के अंदर उक्सीडेशन को लिया जाए उक्सीडेशन का लाव हो या हाइड्रोजन की यहानी हो उसे हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन रियक्शन जैसे मैं यह आपर दिखाता हूं Cu Plus O2 Cu O तो copper ने क्या क्या oxygen को लिया और copper oxide बना तो ऐसे ही सारी अभी करिया है जिसमेn oxygen को लिया जाए या hydrogen को छोड़ा जाए उसे हम बोलते हैं oxidation reaction यानि oxygen अभी के लिया है और वो सारी reaction जिसमें hydrogen को लिया जाए उसे हम बोलते हैं अब चेन अभी करिया हैं, जैसे sodium प्लस hydrogen यहाँपर क्या बन गया, sodium hydride, balance कर देता हूँ, यहाँपर दो लगा देता हूँ, यहाँपर भी दो लगा देता हूँ तो इस अभी करिया को हम क्या कहेंगे अब चेन यानि reduction reaction जिसमें hydrogen को लिया जाए या oxygen को इधर छोड़ दे clear है ना? इधर अगर कोई चीज अड होती है, तो हम उसे गहते हैं कि add हो रही है, और अगर इधर कोई चीज add होती है, तो उसे हम बोलते हैं कि वो चीज निकल रही है, तो अगर इधर oxygen को छोड़ दिया जाए, या इधर hydrogen को ले लिया जाए, तो से हम बोलते हैं reduction, या oxygen को ले लिया जाए, या hydrogen को छोड़ दिया जाए, तो से हम बोलते हैं oxidation reaction, और वो अभी किरिया जिसमें दोनों चीज हो रही हो जैसे यहाँ पर देखिए यह देखिए, जैड़ अग O plus C, जिंग जिंग प्लस कार्बन, जिंग प्लस कार्बन मोनोक्साइड यहाँ पर देखिए, जिंग के पास oxygen थी, है न, यहाँ पर इधर नहीं है, यानि जिंग ने oxygen को खो दिया तो जिंग में क्या हुआ reduction, oxygen का खो देना क्या कहलाता है, reduction यानि अप्चेयन और दूसरी तरफ अगर हम देखें, कार्बन के पास oxygen नहीं थी, इसने इसको प्राप्ट कर लिया, तो इस कार्बन में क्या हो रही है, oxidation यानि उप्चेयन तो ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें दोनों चीज़े हो रही हो यानि एक तरफ oxidation हो रहा हो एक तरफ reduction हो रहा हो ऐसी अभिक्रियाओं को हम बोलते हैं redox, red और ox यानि reduction और oxidation यानि redox reactions क्लियर है न? आप अगर एक और चीज़ पुछली जाए आपसे कि इसमें oxidation को कहां पर हो रहा है, तो आप ये बता दोगे यहां पर हो रहा है, reduction कहां हो रहा है तो आप बता दोगे यहां पर हो रहा है और अगर आपसे ये पूछले कि कौन oxidize हो रहा है, या कौन reduce हो रहा है, तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए oxidize में उसक्या होता है जो oxygen को ले ले तो oxygen को किसने ने लिया carbon नहीं, तो carbon oxidize हो रहा है, reduce क्या होता है जो oxygen को दे दे, तो किसने दे दी, zinc oxide नहीं तो zinc oxide क्या हो रहा है, यहां पर reduce हो रहा है, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है आगे बढ़ते हूँ next topic is sector का, जिसका गाम है corrosion जंग लगना corrosion किसी भी धातू की जो उपरी परत है जब भी वो oxygen और पाने के संपर्क में आती है, तो वो उपरी परत धिरी धिरे खतम हो जाती है जैसे आपने देखा होगा, लोहे की उपरी परत को क्या लग जाता है, जंग लग जाता है तो उसे हम बोलते हैं संक्षारण तो इसको कैसे रोका जा सकता है अगर जंग लगेगा, तो जंग को ही लगएगा, बाकि जो लोहा वगरा है वो बच जाएगा जिनकी पर चड़ा कर तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर हमने जंग लगने से बचाना है तो ये चीज़े हम कर सकते हैं अब हम बढ़ते हैं लास्ट टोपिक की तरफ इस सेटर का जिसका नाम है एरर एंसीडिटी जिसे हम हिंदी में बोलते हैं विक्रित गंदिता खुला छोड़ देते हैं कुछ दिनों के लिए तो उसमें से बहुत ही बैड स्मेल आने लग जाती है जिसे हम बोलते हैं रैंसिडिटी यानि विक्रित गंदिता means क्या है कि when we kept any food substances open in the air the bad smell is comes out from it is called as रैंसिडिटी यानि कि भोजन को काफी समय तक हवा में खुला छोड़ देने पर उसमें से गंद आने लगती है जिसे हम बोलते हैं विक्रित गंदिता तो इसको कैसे रोक सकते हैं रैफ्रीजरेटर में रख दीजिए फूड को फ्रीज में रख कर बाइ प्लेसिंग दा फूड इन रेफ्रीजरेटर बोजन को फ्रीज में रख करके या फिर एर टाइट कंटेनर में जैसे बिस्किट पगएरा आपने एर टाइट कंटेनर में रखते हो ना तो काफी टाइम तक वो मुलायम नहीं होते बिलकुल कडक रहते हैं तो ये टाइट कंटेनर में रख करके भी कुछ टाइम तक फूड को खराब होने से बचाया जा सकता है वायू रोधी बरतन में रख करके और तीसरा जो है वो सबसे इंपोर्टेंट है जैसे आप सभी मुझे मालूम है कि कुरकरे, मुर्मरे ये चीज़े बड़ी चाव से खाते है तो इनके अंदर आपने देखा हुआ इनका जो पैकिंग होती है चिप्स तो निकलेंगे नाम महत्तर के लेकिन काफी फूला हुआ लिभाबा होता है उसका कारण है कि उसके अंदर नाइट्रोजन गैस बरी जाती है तो नाइट्रोजन गैस बरके भी भोजन को खराब होने से बचाया जा सकता है नाइट्रोजन गैस बरकर तो ये तीन चीज़े हैं जिनकी साहता से हम भोजन को खराब होने से बचा सकती है तो ये था प्यारे विद्यारती चेप्टर नंबर वन इसके जो question जाए exercise है वो कीजिए और जो कोई भी problem है वो हमारे comment section में लिकिए कल हम start करेंगे next chapter acid, base and salt acid, base and salt तो दिरे-दिरे हम क्या घरेंगे आपकी size को बिल्कुल मजबूत बना देंगे जुडे रहे हमारे साथ घर पे बैटके त्यारी कीजिए और इस corona रूपी महामारी से लड़िये, जंग कीजिए और जीत पाईए Thank you very much प्यारवी द्यारतियों आज हम start करेंगे chapter number 2 acids, bases and salt अमल, अक्षार और लवन इस corona महामारी को आपने घर बैटकर ही हराना है हमारे साथ लगे रहिए, घर बैटकर तयारी कीजिए साथ साथ नोट्बुक को complete कीजिए और याद करते रहिए तो हम start कर रहे हैं chapter 2 10th class, acid, base and salt तो chapter को शुरू करने से पहले आपको यह मालूम होना चाहिए कि acid, base होते क्या है यानि अमल जिने हम acids कहते हैं और base जिने हम अक्षार कहते हैं एक्चियों में क्या होते हैंगी एक practical भी मैं जल्द ही आपको दूँगा acid और base से related ताकि आप इसको अच्छी तरह से समझ पाएं वैसे प्यारे विद्यार्थियों मैं आपको जनरली बता देता हूँ कि अमल जो यानि acid होते हैं वो taste के अंदर खटे होते हैं स्वाद उनका कैसा होता है खटा जैसे आप सभी को मालूम है नीमबू है संत्रा है मोसमी है ये सभी क्या है अमल है और जो अक्षार होते हैं वो taste के अंदर कैसे होते हैं कडवे बिटर इनका taste होता है कडवा और इनका होता है खटा sour in taste और ये bitter taste होता है इनका कडवा तो acid और base के अंदर general difference तो यही है लेकिन अगर आप हर चीज को taste करके ही पता लगाएंगे चीजे ऐसी है जैसे मैं अगर बात करूँ H2SO4 sulfuric acid जिसे हम बोलते हैं HCL hydrochloric acid NaOH ये अक्षार है जिसे हम sodium hydroxide या kastik soda कहते हैं ये ऐसे पदार्थ है अगर आप taste करके पता लगाओगे तो खुद नखास्ता कहीं ऐसा नहों कि हमारी जान की आप पता पड़े तो इसे लिए हर चीज़ को test मत कीज़े उसके लिए better solution है हमारे पास हम कैसे पता लगा सकते हैं कि कौन सा पदार्थ acid है और कौन सा है base तो उसके लिए better solution क्या है litmus paper या litmus solution ये है एक alternate जिसकी साहता से हम पता लगा सकते हैं कि कौन सा पदार्थ acid यानि अमल है और कौन सा पदार्थ base यानि अक्षा है तो प्यारे दोस्तों कैसे लगाएंगे पता जाने देखिए जो litmus paper है ये obtain होता है lichen एक plant पाए जाता है आम तोर पर उन अक्षित्रों में पाए जाता है litmus paper क्लियर है न ये बात तो litmus paper क्या काम करता है जाने litmus paper दो तरह के होती है एक होता है red litmus paper और एक होता है blue litmus paper इन दोनों litmus paper का आप यूज करके acid और base में difference कर सकते हैं कैसे देखिए जो red litmus paper है वो क्या करता है अगर उसकी बूंदे अमल की बूंदे इस paper पर डालेंगे red litmus पर तो कोई असर नहीं होता लेकिन अक्षार की बूंदे अगर लाल litmus paper पर डालेंगे तो उसका color हो जाता है blue इसी परिकार blue के उपर अक्षार की बूंदे डालेंगे कोई असर नहीं होगा लेकिन blue के उपर acid यारी अमल की बुंदे डालेंगे तो इसका color हो जाता है red तो अगर color change हो जाए आप practical में आपको दूँगा जल्दी इसी channel पर आप अच्छे से ताकिया इस topic को समझ पाएं तो प्यारे भी द्यार्थियों इसके लिए एक short cut trick दे तो आप confused रहेंगे क्योंकि बहुत सारे teachers ने आपको बताया होगा कि भाई ये red को blue करता है ये blue को red तो last में आपका confusion होता है कि कोन किसको क्या करता है यहीं पर हमारी सारी कि सारी जो मेनत है यहीं पर टिकी रहती है तो solution में आपको दे देता हूँ आप एक short cut trick याद कीजिए anil very simple anil anil ऐसे अमल नी यानी नीला और ला यानी लाल तो अमल क्या करते हैं नीले लिटमस को लाल करते हैं very simple तो आप base यानी अक्षार क्या करेंगे इसका उल्टा यानी वो लाल को नीला करेंगे तो आप anil नाम को याद करना कभी नहीं भूलेंगे कि acid और base में क्या difference है तो प्यार विद्यार क्यों आगे बढ़ते हैं अब हम देखी जो properties कर रहे हैं acid और base की properties acid और base किस से मिलते क्या करते हैं आमल और अक्षार की properties गुंधरम देखिए सबसे पहले ہम बात करते हैं metal के साथ धातू के साथ अभिकिरिया reaction with metal reaction with metals तो जो अमल होते हैं acids वो metals से react करके किसे भी metal को ले लिए जिए दिसेंieme역 है और किसे भी acid को ले लिए axial को ले लिए suppose Grö तो वो metals से अभिकिरिया करके धातू से अभिक्रिया करके क्या बनाएंगे इसे हम बोलते हैं salt यानि लवन इस chapter का नाम यही था ना acid, base and salt तो जो metal है यानि धातू है वो किसी भी acid से अभिक्रिया करके लवन बनाते हैं और कौन सी gas produce होती है प्यारे विद्यारतियो hydrogen gas produce होती है यह आपने ध्यान लगना है competitive के लिए काफी important है पूछा जाता है कि जो metal है वो amal यानि acid से react करके कौन सी gas produce करते हैं तो hydrogen gas produce करते हैं और लवन बनाते हैं यह आपने लिखना है question अगर आता है कि acid यानि amal धातूं से अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं तो simple आपने यह अभिक्रिया लिखनी है और बताना है कि 11 बनाते हैं और hydrogen gas produce करते हैं very simple इसी परकार अगर हम बात करें base की reaction with metal किसकी? base की अगर base की बात करें प्यारे विद्यार की हो तो जैसे मैं यह आपर ले लेता हूँ zinc की किसी भी base से अभिक्रिया NEOH NEOH sodium hydroxide है strong base है अगर इसके साथ अभिक्रिया करते हैं तो भी वही बनता है लवन Na2, ZnO2 sodium zincate बोलते हैं इसको हम और इसमें भी कौन सी gas produce होती है hydrogen यानि दोनों के अंदर same चीज है अगर question में आता है अमल क्या बनाते हैं metal से तो भी वही बोलना है लवन और कौन सी gas produce करते हैं hydrogen gas लवन means क्या होगा salt तो ये था हमारा पहला reaction with metal आगे बढ़ते हैं second reaction with metal carbonate metal carbonate and metal hydrogen carbonate and metal hydrogen carbonate तो प्यारे विद्यार्थियों यहाँ पर एक difference भी होता जा रहा है देखे जो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर metal की metal carbonate की किसके साथ reaction कर रहे हैं अमल और अक्षार से तो ये अमल से अभिकरिया तो कर जाते हैं लेकिन अक्षार से अभिकरिया नहीं करते तो पहले हम बात करते हैं metal carbonate होता क्या है metal यानि कोई भी धातू यहाँ पर आप sodium भी ले सकते हैं magnesium भी ले सकते हैं कोई भी metal carbonate क्या होता है CO3 को carbonate बोलते हैं CO3 तो metal अब इसको balance करने के लिए यहाँ पर मैं 2 लगा रहा हूँ क्योंकि balance को हमने बराबर करना होता अगर आपने balance के बारे में नहीं जानते कि मैंने यहाँ पर 2 क्यों लगाया तो आप हमारा introductory lecture जो हमने सबसे पहले start किया था chapter 1 से पहले उसको आप देख लीजेगा तो आपको पता लग जाएगी sodium carbonate में आपने के नीचे 2 क्यों लगाया जाता है तो यह हो गया हमारा metal carbonate बिल्कुल सिंपल अब है metal hydrogen carbonate फिर से एक बार sodium को यह ले लेते है hydrogen यानि H और carbonate यानि CO3 यहाँ पर 2 नहीं लगेगा क्योंकि sodium की balance 1 होती है और hydrogen की 1 होती है तो 1 और 1 2, 2 से 2 cancel तो इसे लिए आपर 2 नहीं लगेगा क्यों नहीं लगेगा वो हमारा first chapter देख लिजेगा आपको पता लग जाएगा तो किसे reaction करवाना आपने किसे भी अमल से करवाले जी मैं है आपर HCl से करवा रहा हम तो प्यारे विद्यार क्यों वही चीज़ बनेगी क्या Na और Cl मिलके क्या बनेगा NaCl और क्या बनेगा इसके अंदर Water और क्या कौन सी gas परड्यूस होगी प्यारे विद्यार क्यों Carbon dioxide तो आपने क्या लिखना है कि Metal carbonate यानि धातू carbonate अमल यानि acid से भी क्रिया करके salt यानि लवन जल और carbon dioxide परड्यूस करते हैं उत्पन करते हैं अब वही सेम चीज़ Metal hydrogen carbonate के साथ धातू hydrogen carbonate अमल यानि acid से भी क्रिया करके वही चीज़ बनाए गी NaCl Water और carbon dioxide मेरे हिसाब से आपको अब समझ में आ गया होगा Balance करना है तो मैं यापे कर देता हूँ यहाँ पर 2 आएगा और यहाँ भी 2 आएगा और यह पहले सही balance है तो इसको balance करने की जुरूरत नहींगे Very simple आगे बढ़ते हैं अब अगर हम बात करें कि अगर हम acid और base दोनों को मिला दें तो क्या होगा reaction of acid with base acid और base दोनों को मिला दें तो क्या होगा तो करके देख लीजिए मैं यहाँ पर ले लेता हूँ एक acid HCl एक base लेता हूँ NaOH तो जब दोनों को मिला आए जाता है तो क्या बनता है Na और Cl मिलके वही दुवारा से नमक यानि salt यानि लवन और X और OH मिलके क्या बन गया यहाँ पर Water तो वही आपने लिखना है अमल और अक्षार को जब मिलाया जाता है Acid and base when react together to form salt and water तब लवन और जल बनते हैं और इस अभिकरिया को हम बोलते हैं Neutralization Reaction Neutralization Reaction हिंदी में क्या बोलेंगे प्यार विध्यार कियो उदासी नी करण अभिकरिया तो उदासी नी करण अभिकरिया क्या होती है अमल और अक्षार आपस में मिलकर लवन और जल बनाते हैं इस अभिकरिया का हमारे ना डैनिक जीवन में बहुत में तो है कहां कहां जानगे अभी कराते हैं Next topic हमारे डैनिक जीवन में pH का क्या मेहतो है pH क्या होता है अभी next topic हमारा pH पर ही आने वाला है तो पहले आप इसी से जुड़ा हुआ topic यानि उदासी नी करण अभिकरिया से जुड़ा हुआ topic हम करवा रहे है pH के बारे में अभी just इसके बाद हम discuss करेंगे क्या मेहतो है ये next question है इंगलीज में ये रहेगा तो प्यारे विद्यार्चिट जैसे मैंने अभी आपको बताया उदासी नी करण अभी करिया यानि neutralization reaction उसका क्या रोल है देखिए जब आपके पेट के अंदर आप सभी को मालू है जब भोजन पच्टा है उसमें HCL यानि हाइड्रोकलोरिक अमल का एहम योगदा है जिसे आप तेजाब बोल देते हैं कोई ये बोल देता है कि मेरे पेट में गैस हो रही है तो actually वो क्या है वो HCL है आपके पेट में जो निकलता है clear? तो जब वो ज़्यादा में निकलता है तो हमें पेट के अंदर जनल मैसूस होती है आप उसे gas भी कहा सकते है acidity भी कहा सकते है इंतिजाब भी कहा सकते है जो भी आपको appropriate word लगता है आपके daily life में आपने अनेक लोगों से सुना होगा तो वो जब produce होता है तो डोक्टर आपको क्या देते है डोक्टर आपको कोई भी base देते है वो आपको base दे सकते है magnesium hydroxide baking powder भी वहाँ पर आप यूज कर सकते हो NaH CO3 खाना बनाने का soda जिसे कहते है ये दोनों क्या है? अक्षार है, base है और जब अमल आपके फेट में होता है और उपर से आपको अक्षार दे दिया जाए तो उसका परभाव उदासीन हो जाता है यानि बिल्कुल खतम हो जाता है तो उसे हम कहते हैं उदासीनी करन अभी करिया यानि की neutralization reaction clear? तो ये था हमारा पहला example दूसरा example, example number two माल लीजी आपको किसी आंट यानि चिंटी ने काट लिया तो प्यारे विजार थी हो चिंटी का जो डंक होता है उसके अंदर भी methinoic acid होता है उसमें भी एक acid है जिसने methinoic या formic acid कहते हैं methinoic या formic जब चिंटी काटती है तो ये acid आपके skin पे छोड़ देती है और उसी दुरान अगर आप इनमें से कोई भी base वहाँ पर फटा-फट लगा लें जैसे baking powder जिसे हम बीटा soda बोलते हैं या magnesium hydroxide फोड़ा सा लगा लें तो वो जगें वहाँ पर sojan नहीं आएगी क्योंकि चिंटी का जो acid है उसको बिलकुल उदासीन कर देगा इनमें से कोई भी एक base यानि अक्षार इसी परकार अगर आपके खेत की मिट्टी acidic हो अगर आपकी soya अमलिये हो acidic हो खेत की मिट्टी तो आप वहाँ पर क्या मिला सकते हैं चूना मिला सकते हैं calcium oxide यानि चूना मिला सकते हैं और चूना मिलाते ही वो क्या हो जाएगी neutralize उदासीन और उसके अंदर पसल होगी बरपूर तो कुछ एक चीज़े हैं इसी परकार अगर आप के दान्त खराब हो रहे हैं तो वो भी दान्तों के अंदर acid बनने के कारण होता है तो वहाँ पर आप basic tooth paste use कीजिए तो आपके दान्त फिर से चमकने लग जाएंगे क्योंकि यहाँ पर भी काम करता है neutralization reaction मेरे इसाब से आपको ये चारों fact अच्छे से समझ में आ ले होगे PH आखिर है क्या PH क्या होता है PH होता है hydrogen ion concentration किसी भी पदात में hydrogen ion کی मात्रा कितनी है उसे हम बोलते हैं hydrant potential भी आप इसको बोल सकते हैं hydrant potential यान anál hydroson क्या जो potential है मात्रा है वो कितनी है उसे हम बोलते हैं PH तो प्यारे विज्यार तो दुनिया के अंदर जितने भी पदार्थ है ना उनका pH होता है 0 से लेकर के 14 तक clear है ये बात 0 से 14 तक अब जो 0 वाले होते हैं वो होते हैं Acidic क्या होते हैं वो Acidic यानि अमलिये और जो इस तरफ वाले होते हैं पदार्थ उन्हें हम कहते हैं Acidic जो बीच में पदार्थ होते हैं यानि सात वाले उन्हें हम कहते हैं Neutral यानि कि आपको हर चीज को क्या करना है Neutral करना है उसका pH कितना करना है सात करना है, आपकी बोटी का pH अगर बढ़ गया ना एक, एक परसेंट भी, यैनि सात से आट भी हो गया, तो आपकी मृत्यू भी हो सकती है इसलिए आपको अपना pH कीतना करना है, सात करना है, अगर आप इसमेरे करने में कामयाब रहते हैं तो आपकी light भी लंबी रहेगी और आप हमेशा सवस्त रहेंगे तो सारह का सारा राज इसे में चीपा हुआ है तो यानि इससे इधर वाले क्या होँगे आप यानि अक्षारिये तीरने ये बात और साथ वाले क्या होँगे तो प्यारे विद्यार्चों साथ से जितना कम उतना ही ज़्यादा एक यानि कि zero वाला तो क्या होगा strong acid होगा strong acid जिसे इंदिवे बोलेंगे परबल अमल और जितना zero से एक दो तीन चार पांच छे इधर जाते जाएंगे acid की जो ताकत है वो कम होती जाएगी यानि कि 4 पांच ये वाले क्या कहलाएंगे दुर्बल अमल यानि कि weak acid इसी परकार इधर जाएए 14 वाले 14 है वो strong base परबल अक्षार और जितना इधर आओगे यानि कि 8,9,10 ये वाले क्या होगे weak base बात समझ में आगी न 11,12,13 वाले थोड़े strong होगे 14 वाला तो very strong होगा इसी परकार 0,1,2 व वाला सबसे strong है एक वाला थोड़ा सा कम दो वाला थोड़ा और कम तो इस परकार ये pH होती है मेरे साब से आपको समझ में आ गया होगा कि pH एक्चुली है क्या प्यारे भी जारते उस pH के बारे मैं आपको थोड़ा बताना भी चाहूँगा एक्चुली ये pH है क्या तो देखिए जैसे आप acidi grain की बात करते हैं acidi grain अमलिय वर्षा उसका नुक्सान क्यों है क्योंकि उसका जो pH मान होता है na acidi grain का अमलिय वर्षा का वो 5.6 से कम होता है होना कितना चाहिए पानी का साथ तो इसका 5.6 से भी कम होता है इसका मदलब क्या है यह आपके लिए काफ़ी dangerous है naoh का pH मान 14 होता है यानि कि यह क्या है strong acid है clear ना बात यहां पर समझ में आ रही है na co3 sodium hydrogen carbonate इसका लगबग 9 के आसपास होता है तो यह क्या है यानि कि base तो है अ pH मान होता है एक तो यह क्या हुआ strong acid HCL का 0 होता है तो यह very strong acid हुआ ना सबसे strong clear है बात यहां पर समझ में आ रही है very good तो कुछ एक बातें ऐसी हैं जो आपको पता होनी चाहिए milk of magnesium magnesium hydroxide की बात करें तो उसका pH मान 10 होता है आम तो पर आपको जो bottle देते हैं डोक्तर कि सुबह सुबह आपने इसको पीना है या जो भी आपको tablet दी जाते ही खाली पेट लेने वाली वो actual में acid को दूर करने के लिए दी जाती है तो आपको यह छोड़ी छोड़ी बातें आकर आपको पता होगी तो आपको इस परिकार की दिक्कत नहीं आएगी आपको पता होगा कि pH का क्या रोल है हमारे daily life में कि इसका pH कितना होता है कोफी का कितना होता है लगबग इसका रहता है 7.6 के आसपास तो यह चीज़ें आपको मालम होनी चलिए मिल्क की बात करें तो भी 7.4, 7.5 के आसपास मिल्क का pH रहता है तो प्यार भी द्यार चूँ यह तो था pH के बारे में अब हम बात करते हैं क्या सारे acid, acid ही होते हैं, acid की पैचान क्या है क्या से पता लगाएंगी देखी जैसे HCl है इसके आगे क्या है H, H2SO4 है यह भी इसके आगे भी H है, mostly जिनके आगे H है यह तो मैं आपको एक सोटकर ट्रिक दे रहा हूँ, कोई hard and fast rule नहीं है, वैसे अगर मैं आपको बता दूँ इसके पीछे H है, सिर्का जिसे हम बोलते है, acid यह भी acid है, लेकिन आम तोर पर जिसके आगे H है, वो acid ही होते हैं, लगभग, तो क acid क्यों होते हैं यह, क्योंकि यह water में मिलकर, जैसे axial है, water में मिलकर कौन सा आइन देते हैं, hydrogen ion देते हैं, hydrogen ion, कोई भी अगर hydrogen ion देगा तो वो acid होगा, यह आपने द्यार लखना है, तो जब यह water में मिलते हैं, तो यहां से hydrogen छोड़ते हैं, और यह hydrogen इस water से मिलकर के, H2O और यह, यह बना लेते हैं, H3O, तो यह बन गया H3O, इसे हम बोलते हैं, hydronium ion, तो acid जो भी है, वो water में मिलकर के hydronium ion मनाते हैं, तो इसी कारण यह acid होते हैं, बिना water के कोई भी acid acid की तरह विवार करता ही नहीं है, यह question paper में आता है, कि why acid not act as an acid in the absence of water, बिना पाने के कोई भी अ हमल अमल ये विवार क्रदर्श ही यह नहीं करता आपने बताना है, यह बिना पानी के कोई भी acid hydrogen ion को नहीं छोडता है, इसे लिए वो अमल की तरह विवार नहीं करता क्योंकि अमल वही होता है, जो hydrogen ion को छोडता है, और पानी के बिना वो छोड़ेगा नहीं, very simple, तो यह important question ह कई बार ये भी question आता है कि hydrogen तो इन में भी होते है glucose में glucose यह glucose है या फिर ethanol में इन में भी hydrogen है तो ये अमल की तरह वेवार क्यों नहीं करते हैं तो उसका answer भी इसी में चुपा हुआ है कि ये जल के साथ मिलका hydrogen ion छोड़ते ही नहीं है और जब छोड़ेंगे नहीं तो उन्हें हम acid कहेंगे नहीं acid उसे कहते हैं जो hydrogen ion को छोड़ते हैं तो आपने इसका answer ये देना है क्योंकि ये water मिलकर hydrogen ion को release नहीं करते ही अब आपने ये बताना है next question आ जाता है क्या जो acid होते हैं वो electricity को conduct करते ही यानि उनमें से विदुद्धारा गुजर सकती है तो इसका answer भी है yes क्योंकि वो क्या release करते हैं hydrogen ion और दूसरी तरफ cation भी release करेंगे तो ions के produce यानि आइनों के बनने के कारण इनमें से विदुद्धारा गुजर सकती है यह धान रखने आपने और यह आपने अगर पूछे तो आपने बताना भी है अब हम बात करते हैं salt की salts सबसे पहले हम ले लेते हैं पहला जो salt है हमारा bleaching powder यानि विरंजत चूरण बस salt के बारे में जब आप से पूछा जाता है तो यही पूछा जाता है कि यह salt किस से मिलके बनता है और इसके use के हैं बस यही जान रखना आपने तो विरंजत चूरण जिसके हम बात करते हैं bleaching powder की यह बनता है calcium hydroxide चूने का पन ही बोल सकते हैं आप इसको calcium hydroxide इसमें जब chlorine gas pass की जाती है तो हमारा बनता है bleaching powder जिससे हम बोलते हैं CAOCl2 CAOCl2 और प्लस water release होता है जल तो इसका नाम क्या है bleaching powder का देखिए CA क्या होता है calcium O यानि oxygen और CL यानि chloride तो calcium oxy chloride यह है bleaching powder और इस परिकार बनता है क्या लिखोगे आप जब चूने के पानी में से chlorine गुजाली जाती है तो हमारा वरिंजक चूरन बनता है या इंग्लिस में लिखेंगे When chlorine gas is passed through a solution of lime water then calcium oxy chloride is produced अब इसका use क्या है यूज में इसका bleaching का ही है यानि किसी भी चीज को रंगने में इसका use किया जाता है दूसरा water की treatment यानि एक तरह से अगर हम बात करें जो आपके water works होते हैं जहां पर पाली को सुद किया जाता है तो वहां पर हम bleaching powder को डाल सकते हैं तीसरा अभी मैं आपको बता जेता हूँ बहुत सारे गाउं के अंदर अभी जो करोना की वज़े से sanitizer का छिड़काव कर रहे हैं तो उसमें क्या करते हैं आमतोर पर 1 case bleaching powder एक drum के अंदर डालिए उसे mix up कर लीजिए और उसे छिड़काव कर सकते हैं तो वहाँ पर भी एक तरह से sanitizer का यूज भी करता है तो यही था bleaching powder next हम लेते हैं यहाँ पर second है baking soda use करेंगे और क्यासे बनता है बस simple इसका नाम है sodium hydrogen carbonate baking soda sodium hydrogen carbonate इसे खाने का soda भी कहते हैं क्योंकि खाना बनाती है न जो उसमें इसका use होता है अगर आपने कोई भी double roti बनानी है idli बनानी है आपने पकोड़े बनानी है bread बनानी है तो baking powder के बगार possible नहीं होगी वो चीज फूले गी नहीं तो baking powder कैसे बनता है और इसके use क्या है वही आपने डिसकस करना है तो प्यारे भी ध्यारति ये चार चीज़े इसमें यूज होती है एक तो नमक एक water एक carbon dioxide और चोथी चीज़ जो यूज होती है वो है ammonia ये आपने जहां डिने नमक यानि common side water carbon dioxide और ammonia इन चार चीज़ों के यूज से बनता है बेकिंग सोड़ा बेकिंग सोड़ा यानि फार्मूला क्या है उसका यूज तो यूज के अगर हम बात करें एक तो यूज मैंने आपको बता दिया किसी बी चीज़ को फुलाने में ब्रैट बनाने में इबली बनाने में डवल रोटी बनाने में जो भी चीज़ है उसको फुलाने के लिए इसका यूज किया जाता है क्यों किया जाता है मैं और उस gas के कारण कोई भी चीज फूल जाती है दूसरा इसका use है fire extinguisher में यानि जो आग बुझाने वाले आपने cylinder देखे होंगा आपके school में buses में, campus में, hospitals में तो उसके अंदर भी इसका use किया जाता है यह आपने ध्यान रखना है तीसरा antacid antacid क्या होता भी मैंने बताया था अगर पेट में अमल बन रहा है थोड़ा सा baking powder ले लिजिए तो वहाँ पर यह काम करेगा उसे कहते हैं antacid क्योंकि वो उसको उदासिन कर देगा तो यह मैंने आपको पहले ही बता दिया है तो यह था baking soda अब आगे बढ़ते हैं धावन soda यानि sodium carbonate कपडे दोने का soda भई बिल्कुल simple sodium carbonate आमतोर पर इसके साथ 10 molecule water के रहते हैं तो हम भी वह भी साथ में लिख देते हैं बनता गयस है यह अभी बताया था मैंने आपको कि जो baking powder है उसको गरम करते हैं तो कौन सी गयस निकलती है बताया था ना carbon dioxide तो जब उसको गरम करते हैं तो एक तो यह बनता है हमारा sodium carbonate और साथ में carbon dioxide gas निकलती है वोटर भी रिलीज होता है बैलन्स करने के लिए आपर दो लगा देता है तो यह sodium hydrogen carbonate को यह heat का निशान होता है ट्रेंगल इसको गरम करने पर sodium carbonate यारी धावन soda बनता है इसमें 10 molecule water के होते हैं तो आप इसको एड़ कर देजिए 10 molecule water तो यह reaction हमारी complete हो जाएगी क्योंकि बिना water के यह काम करता ही नहीं यह धावन soda 10 molecules इसमें water के रहते हैं यूज किया जाता है काँच बनाने में भी याद रखीजिए अब हम चोथे साइट पर चलती है जिसका नाम है P.O.P. यानि plaster of Paris P.O.P. plaster of Paris plaster of Paris Paris का plaster यह सभी को मालूम है कि जब भी किसी के अड़ी तूटती है तो plaster of Paris चड़ जाता है उसके उपर तो यह कैसे बनता है यह बनता है gypsum C.SO4-2H2O इसे हम बोलते हैं gypsum calcium sulphate dihydrate इसे हम बोलते हैं gypsum gypsum को जब 373 Kelvin पर heat किया जाता है 373 Kelvin पर तो बनता है हमारा plaster of Paris C.SO4-2H2O आदा H2O रहता है दो में से और 1.5 S2O उड़ जाता है जब हम इसको heat करते हैं 373 Kelvin पर और इसको हम बोलते हैं plaster of Paris यूज क्या है इसके बताईए तूटी हडियों को जोड़ने के लिए जब आपका fracture हो जाए तो इसको जोड़ने के लिए इसका यूज क्याता है खिलोने बनाने में मूर्तिया बनाने में और wall feeling यानि की छटकी जो सजावट है आजकल वहाँ पर भी P.O.P. की जाती है तो काफी सारे इसको use हैं आप लिख सकते हैं तो mostly हमारा complete हो गए आप पर एक चीज missing है वो हम आपको बता देता हूँ reactions में अगर हम बात करें तो हमारा एक reaction होती है उसके बारे में थोड़ा पढ़ लीजिए हमने उसको डिसकस नहीं किया exothermic reaction और एक होती है endothermic reaction ये थोड़ा सवर पढ़ लीजिए उसमा क्षेपी और उसमा सोशी ये हमारा first chapter में था मेली लेकिन आपको ये है इनको भी जानना जरूरी है उसमा क्षेपी एक्जो थर्मिक यारी जिसमें से हीट बाहार निकलती हो वो अभी किरिया है जिनमें उसमा बाहार निकलती है उसे हम बोलते है एक्जो थर्मिक और वो अभी किरिया है जिनमें उसमा ग्रहन की जाती है, heat gain की जाती है, उसे हम बोलते हैं, उसमा सोशी अभी के लिए आई, example देना है तुम आपको दे देता हूँ, जैसे आपने देखा चूने में पानी मिलाती हैं, तो heat क्या होती है प्यारे विद्यार्चों, जब चूने का पानी बनता है, तो heat क्या होती है, प heat क्या हुआ, देनी पड़ी, तो यह हो गया हमारा उसमा शोशी, और इसमें heat बाहर निकली, तो यह हमारा हो गया, उसमा क्षेपी अनि एक जो थर्मी, आप सांस का छोड़ना का यह भी बता जीजिए, सवसन कौन से भिकिरिया है, यह वाली है, यह वाली है, क्योंकि इसमें भी उसमा क्या होती है, आपके सरीर से बाहर निकलती है, तो यह भी उसमा शेपी बिकिरिया हैं कहलाती है, तो यह हमारा चप्टर नमर टू कंप्लीट है, प्यारे विद्यारत्यों कल मिलेंगे एक बार फिर से, चप्टर नमर थ्री, metals and non-metals, तो आज के लिए इतना ही पढ करेंगे, metals and non-metals, देखिए, हम सभी पिछले तकरीबन 15 दिनों से इस करोना जैसी महामारी से जूज रहे हैं, तो आप विद्यारती होने के नाते क्या कर सकते हैं, आपका ये दायत्तों है, कि आप घर पर बैठ करके, इस करोना जैसी महामारी को हराएं, stay at home, और साथ-साथ अपना काम करें, पढ़ाई करें, तब जाकर कि आप सब्चे देश के सब्चे सेवर पहलाएंगे, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं, चक्टर नमबर 3, metals and non-metals, यानि धातू और एधातू, तो प्यार विद्यारती हो, सबसे पहले एक डिफ्रेंस ही कर देते हैं, कि metals and non-metals में क्या अंतर है, according to their physical and chemical properties, पहले हम physical properties कर लेते हैं, यानि भोतिक गुणों के अधार पर, धातू और एधातू में क्या अंतर है, भोतिक गुणों के अधार पर, physical properties के according, तो पहले विद्यारती हो, नमबर 1 से स्टार्ट करते हैं, जो metals होते हैं, यानि धातू के अगर हम बा good conductor of electricity, means क्या है, कि विदुद्धारा के अच्छे चालक होते हैं, विदुद्धारा के अच्छे चालक होते हैं, दूसरी तरह अगर हम बात करें, नोन मेटल्स की, तो bad conductor of electricity, यानि विदुद्धारा के कुछ चालक होते हैं, अकेला अगर हम बात करें, ग्रेफाइट की, जो की carbon का अपर रूप है, वो कुछ हर्द तक विदुद्धारा का चालक है, बाकी सारे के सारे अधातू, विदुद्धारा के कुछ चालक होते हैं, दूसरा अगर हम बात करें, heat, तो वही सें, good conductor of heat, यानि कि उश्मा के सू च आलक होते हैं, और दूसरी तरफ, जो non-metal है, वही सेंग चीज, bad conductor of heat, यानि कूछ आलक होते हैं, देखिए अगर आपने देखा हुआ घर पर हम कोई कर्ची वगरा लेते हैं, किसे चीज को pick करने के लिए, आग के उपर तड़का लगाने के लिए, तो वो heat हो जाती है, एक आग लगी होते हैं, उस तरफ से दूसरी तरफ, इसका मतलब क्या है कि heat किसी भी metal में से travel कर सकती है, इसलिए हम कहते हैं, good conductor of electricity, नमबर तीन, metals are malleable, metals are malleable, malleable means क्या होगा, malleable, अगर मेरी spelling ठीक है तो, यही आने चाहिए, malleable, malleable means क्या होता है, अगहात वर्धनिये, हिंदी में अगर हम बोलें, कि धातुए अगहात वर्धनिये होती है, इसका मतलब क्या है, कि धातुओं को पीट पीट के लंबी चादरों में convert किया जा सकता है, आपने देखा होगा लोहार क्या करता है, लोही को गरम करता है, उसे पीटता है, जिससे उसका जो साइज है, वो बढ़ता चला जाता है, उसे हम बोलते हैं, मैलेबल, अगहात वर्धनिये, नोन मैटल्स आर, एधातुओं क्या होती है, नोन मैलेबल, ये अगहात वर्धनिये नहीं होती, यानि कि इनको पीट पीट के चादरों में नहीं convert किया जा सकता, नमबर अच्याद, मैटल्स आर डक्टाई, डक्टाईल मीज होता है, तन्ये, हिंदी में बोलते हैं, तन्ये, धातुओं क्या हिएरे मित्या थीओ, तन्ये का मतलब यह है, इन से लंबे तार खीचे जा सकते हैं, मैं आपकी जानकारी के लिए बतातूं, जो गोल्ड है ना, सोना, स not ductile, metals are not ductile, ये ductile नहीं होती, clear है बात यहाँ पर, यानि इन से लंबे तार नहीं कीचे जा सकते, आगे बढ़ते हैं, number five, metals sonorous होते हैं, sonorous means क्या होता है, sonorous means means चमकदार, sorry, lustrous means चमकदार होता है, sonorous means होता है, कि उस पर चोट मारने पर टन की आवाज आए, जैसे आपने घंटी देखी होगी, इस पूल में, उसके उपर जब भी पियन चोट मारता है, तो टन की आवाज आती है, वो केवल metal से ही आ सकती है, तो metals are sonorous, metals sonorous होते हैं, यारि इनके उपर चोट मारने पर टन की आवाज आती है, sonorous, non metals are not sonorous, इन में से टन की आवाज नहीं आती, नमबर 5, 6, metals are lustrous, metals ज्या ऐसे बोच सकते हैं, metals have metallic lustre, यानि इनमें धात्विक चमक होती है, और इसी चमक के कारण तो metals पसंद किये जाती हैं, सोना चादी क्यों पहने जाते हैं गले में, क्योंकि इनमें चमक होती है, यह diamond क्यों पहना जाता है, चमक होती है, तो metals have metallic lustre, non metals में चमक नहीं होती, लेकिन प्यारे विजारतियों यह मैं आपको बता दूँ, कि iodine एक ऐसा non metal है, जिसमें चमक होती है, non metals are, non metals do not have metallic lustre, इनके अंदर धातवीक चमक नहीं होती, यह non metallic lustre भी यहाँ पर लिख सकते थे आप, number seven, except iodine लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर iodine को छोड़ कर, number seven, metals जो होती हैं, वो solid होती हैं, hard होती हैं, sodium, potassium को छोड़ करके, metals are hard, क्या solid, except sodium, potassium, while mercury is liquid, जो पारा होता है न, वो liquid है, बाकी सभी solid होती हैं, यह आपने घ्रान रखना है, question अगर paper में आता है, वो कौन सी धातु है, जो liquid है, यानि तरल है, दर्व है, तो वो mercury है, Hg, Hg मींज mercury है, और उदर non-metal की बात करें, तो mostly, non-metals are gases, जादर non-metal क्या होती हैं, gas होती हैं, gas होती हैं, क्या होती हैं, gas, except bromine, bromine को छोड़ करके, bromine को छोड़ कर, बाकी सारे लगबग क्या होती हैं, gas होती हैं, तो यह थे हमारे difference, metal और non-metal में according to physical property, अब हम चलते चलते discuss कर लेते हैं, यानि chemical properties की अधार पर metal और non-metal में क्या difference है, according to chemical properties, देखिए हम बात करते हैं, chemical properties की, यानि रसाइनी गुर्द्रों मों के अधार पर धातू और अधातू में क्या अंतर है, तो फिर से एक बार line लगा लेते हैं, एक तरफ लिखिए metal यानि धातू, और दूसरी तरफ लिखिए non-metals यानि अधातू, अधातू में, clear है, सबसे पहला difference तो यही है, जो मैंने आपको first day introductory lecture में करवाया था, कि अगर आपको नहीं मालूम कौन सा metal है, कौन सा non-metal है, तो आप electrons को देखिए, और मैंने उसी दिन आपको सारे के सारे metals, और non-metals में difference बता दिया था, और शायद उससे बढ़िया तरीका metal और non-metal को बताने का नहीं है, अगर नहीं देखा तो first day introductory lecture आप जरूर देखिए, तो सबसे main वही है, कि metals are, electro positive, electro positive, विदूत धनात्मक, हिंदी में बोलते हैं, कि धातूएं, विदूत धनात्मक होती है, इसका मतलब क्या है कि धातूएं इलेक्ट्रोन को छोड़ती है, जो भी चीज़ इलेक्ट्रोन को छोड़े हो metal है, clear है नहीं बात, और non-metal क्या होते हैं, electro negative, यानि ये electrons को grand करते हैं, non-metals are electro negative, ये electrons को क्या करते हैं, grand करते हैं, main difference यह है metal, non-metal में, जिसमें exception ना के बराबर है, clear है ना बात के हाँ पर, number two, metal react with oxygen, metal oxygen से अभिकिरिया करके, मैं हिंदी और इंग्लिस दोनों पोल रहा हूं, क्योंकि दोनों medium के जो students हैं, वो पढ़ रहे होते हैं, लिख रहा हूं English में और translation साथ-साथ हिंदी में, तो हिंदी मेडियम वाले हिंदी की बात को सुने और लिखे, और English मेडियम वाले आप इसको as it is भी उतार सकते हैं, metals react with oxygen, two form, metallic oxide, तो जो धात्वे होती हैं, वो oxygen से अभिकिरिया करके, धात्वीक oxide बनाती हैं, दूसरी तरफ, non-metals भी oxygen से अभिकिरिया करते हैं, लेकिन वो non-metallic oxide, यानि add-thatvick oxide बनाती हैं, add-thatvay oxygen से अभिकिरिया करके, add-thatvick oxide बनाती हैं, clear है ना बात यहाँ पर, आपको मैंने दिखाया भी था metal, magnesium ribbon को जलते हुए, कि magnesium ribbon को जब heat किया जाता है, वो इतना reactive होता है, कि उसमें आग लग जाती है, और यह experiment मैंने आपको, कल ही करवाया था practical, देखे हैं, हम साथ साथ practical भी कर रहे हैं, था कि आपको अच्छे से समझ आ सके, science की basic knowledge practical में है, तो जो metal है, वो oxygen से react करके metallic oxide बनाते हैं, जैसे magnesium को जब मैंने heat किया, तो जो magnesium का नीचे चूरा बन गया, राख जिसे आप कहते हैं, वो magnesium oxide बनी, और उसका जो nature होता है, यानि कि अगर उसको हम litmus paper से test करेंगे, तो वो basic ही nature होते हैं, यानि अक्षारिये होते हैं, जितने भी metallic oxide हैं, और basic ही nature, यानि कि वो अक्षारिये प्रकरती के होते हैं, और दूसरी तरफ अगर हम बात करें, non-metallic oxide की, वो acid ही की nature होते हैं, यानि वो अमलिये प्रकरती के होते हैं, non-metallic oxides are, acid ही की nature, वो आमलिये प्रकर्ति के होते हैं क्लीर होगी ना बात यहांपर कि यह कैसे प्रकर्ति के होते हैं बेसिक यानि अक्षारिये और वो ऐसे डिक ये थे chemical difference अब आगे बढ़ते हैं chemical properties of metal हाला कि हमने discuss कर लिया है अभी difference में लेकिन फिर भी आपको बताना जरूरी है कि कौन-कौन सी properties metal करते हैं धात्मों के रसायनी गुंधरम पहला तो मैंने अभी बताया आपको की oxygen से अभी किरिया करके क्या बनाते हैं metallic oxide, धात्विक oxide तो धात्मों oxygen से अभी किरिया करके धात्विक oxide बनाती हैं तो आपने क्या लिखना है metals react with oxygen to form metallic oxide जो भी डिफ्रेंस में लिखा था यानि धात्मों oxygen से अभी किरिया करके धात्विक oxide बनाती हैं जैसे Cu प्लस O2 तो क्या बनेगा copper oxide balance कर लेते हैं यहाँ पर और यह balance करने के लिए यहाँ पर फिर 2 लगाना पड़ेगा तो मैं यहाँ पर 4 लगा लेता हूँ Cu प्लस O2 क्या बनेगा यहाँ पर copper oxide या Cu O भी लिख सकते हैं यहाँ पर this will also come तो कोई भी metal है इसी परकार magnesium plus oxygen क्या बनेगा प्यारे भी धार्थियो magnesium oxide कोई भी example आप लिख सकते हैं यहाँ पर मैं टूल लगा रहा हूँ balance करने के लिए तो कोई भी metal है वो oxygen से react करके metallic oxide बनाती है यानि धात्विक oxide बनाती है आगे बढ़ते हैं तो यह जो oxide है मैंने अभी बताया आपको जो metal के oxide होते हैं उनका nature क्यासा होता है basic ही nature होता है लेकिन कुछ एक oxide ऐसे है जिनका nature m4 taric है m4 taric को हिंदी में कहते हैं उब्याधर्मी इसको समझे question next है what are m4 taric oxide give example उब्याधर्मी oxide किसे कहते हैं उब्याधर्मी oxide किसे कहते हैं उधारण दीजिए ये question important है तो note कर लेजिए amp4 taric oxide किसे कहते हैं जो metallic oxide है कुछ ऐसे होते हैं metallic oxide जो acid से react भी करते हैं यानि अमल से भी और base यानि अक्षार से भी उन्हें बोलते हैं amp4 taric oxide जैसे aluminium oxide को ले लेजिए ये aluminium oxide है ये अमल से भी वेवार परदरशिक करता है और अक्षार से भी यानि बेश से भी तो ऐसे oxide को हम बोलते हैं उब्यधर्मी oxide यानि dose oxide which react to his acid as well as base clear ना बात यहाँ पर तो ये बनाएंगे क्या पिछले चैट्ट में पढ़ा था जब भी metallic oxide किसी acid या base से react करते हैं तो वो क्या बनाते है salt यानि ALCl3 प्लस H2O इसको balance करेंगे दूसरी तरफ ये भी salt बनेगा sodium aluminate कहते हैं तो दोनों ही salt बने balance इसको कर लेती हैं हम एक बार यहाँ पर आप 6 लगाईए और यहाँ पर आप लगाईए 2 तो ये balance हो गया दूसरी तरफ इसको भी balance कर लेती हैं यहाँ पर आप 2 लगाईए और इधर भी 2 अब ये balance है दो लो नाम इनका लिखना चाहें तो ये aluminium chloride है और ये है sodium aluminate clear रणा बात यहाँ पर कि वो oxide जो acid से भी और base यानि अक्षार से भी बिकिरिया करते हैं उन्हें हम बोलते हैं कुबय धर्मी oxide कि गिरिणा बात यहाँ पर तो next property की तरफ चलते हैं reaction with water तो water से बात करें तो कुछ तो metal ऐसे हैं कुछ धातू ऐसे हैं पानी डालो के उनमें आग लग जाती है जैसे sodium और potassium ये बहुत ज़़ादा reactive है reactive यानि किरिया शील इतने reactive हैं कि पानी अगर इनके उपर डाला तो इनके अंदर आग लग जाती है इतने highly reactive हैं तो ऐसे जो metal हैं वो water से react करके क्या बनाते हैं sodium ले लिजिए आप potassium ले लिजिए ये water से react करके क्या बनाएंगे इनके जो oxide हैं वो water से react करके क्या बनाएंगे बतागे अगर हम बात करें potassium की और sodium की तो ये दोनों ही water से react करके hydroxide बनाते हैं और highly reactive हैं दोनों ही दोनों जब water से react करते हैं तो आग लग जाती है दोनों में और साथ में produce होती है इनके अंदर hydrosum gas ये भी question आ जाता है कि कौन सी gas produce होती है जब भी metal water से react करते हैं तो वो hydrosum gas produce होती है ये आपने ध्यान लगना इसमें clear ना बात यहाँ पर आप इसको balance कर सकती है balance करने के लिए यहाँ पर 2 लगाए इधर 2 और इधर 2 इसी परिखार इसको भी अगर balance करना है तो ये balance हो गया तो आपने क्या लिखना है metal water से react करके metal hydroxide यानि धातू जल से अभी करिया करके धात्विक hydroxide बनाते हैं लेकिन सारे नहीं कुछ एक तो water से directly अभी करिया करते ही नहीं वो steam से अभी करिया करते हैं जैसे अगर हम iron की बात करें या aluminium की बात करें लोहा water के बजाए steam यानि gas लिख सकते हैं यहाँ पर आप तो उससे अभी करिया करता है और यह बनाता है oxide ना की hydroxide यह आपने ध्यार नटना है कि सारे के सारे ऐसे हैं जो hydroxide नहीं बनाते कुछ एक हैं जो low reactive हैं जैसे iron है जो कम किरिया शील है वो water से अभी किरिया करके oxide बनाता है ना की hydroxide यह आपने तोड़ा ध्यार नटना है इसको भी balance कर लेते हैं यहां 3 लगाईए यहां 4 लगाईए और इधर इस तरफ हम क्या करेंगे F3O4 लिख लिख लिजे ferric oxide F3O4 तो यह balance है अब यहां पर यहां पर पोर आए तो कुछ metal ऐसे हैं जो direct water से अभी किरिया नहीं करते लेकिन steam से करते हैं वो hydroxide नहीं बना करके oxide बनाते हैं is it clear यह आपने ध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं metal react with acid metal acid से अभी किरिया करके यानि अमलों से अभी किरिया करके क्या बनाते हैं react with acid तो यह पिछले chapter में भी किया था sodium है जैसे आप HCL से अभी किरिया करेंगे क्या बनेगा प्यरविदार्थियो salt बनेगा ना और कौन से gas release होगी hydrogen तो very simple कि धातुएं अमलों से अभी किरिया करके लवन बनाते हैं इंगलीज में लिखोगे तो metal react with acid to form salt and hydrogen gas is produced आप इसको balance करने के लिए यहां पे दो लगाईए इधर दो लगाईए तो यह balance हो चुका है और इधर भी दो और यहां भी दो लगाना पड़ेगा फिर अब यह balance है तो धातुएं अमलों से अभी किरिया करके लवन और hydrogen gas produce करती हैं बिल्कुल सिंपल है किसी का भी आप लेंगे magnesium का लेंगे तो भी वही सेम HCl से अभी किरिया करेगा तो magnesium chloride यह भी एक salt है और कौन सी gas produce होगी hydrogen यहां पे आप दो लगाईए बैलेस हो चुका है तो बहुत easy है कि पिछले गार भी है मैंने आपको बताया था कि metal acid से react करके salt और hydrogen gas produce करते हैं next metals react with non metals यह काफी अच्छा है question और इसे हम एक और नाम भी देते हैं यह वेपर में आता है ionic bond किसे कहते हैं ionic aband ionic aband यह हिंदी में आता है तो यह पूछते हैं क्या होता है जब धातुएं आधातुओं से अभी गिरिया करती है what will happen when metal react with non metal उसे हम बोलते हैं ionic bond होता क्या है देखी जैसे आप सभी भी चाहते हैं कि मैं एक life के अंदर adjustability प्राप्त करूँ मैं समाज के अंदर स्थापित हो जाऊं मुझे job मिल जाए मेरा carrier set हो जाए इसी परकार जो metal और non metal है वो भी यही चाहते हैं वो चाहते हैं कि हमारा जो octet है यानि कि हमारा जो कक्ष है जिसके अंदर electron गुंते हैं वो पूरा हो जाए तो वो पूरा कैसे होगा जब metal non metal से react करेंगे और ऐसे bond को कहते हैं ionic bond आप इसे समझे एक जांपल से sodium को ले लीजी आप sodium का number कितना होता है 11 और पहले दिन मैंने आपको बताया था कि 2 electron पहले orbit में आते हैं दूसरे के अंदर sodium के 8 electron होते हैं और तीसरे में एक होता है अगर sodium का अगर हम कहें stability तब माले जाते हैं किसी भी element की जब उसका कक्ष भरा हुआ हो अगर तीसरे कक्ष की बात करें sodium के एक ही electron है ये तब बरेगा जब ये 7 electron ले लेगा जो कि काफी मुश्किल कारिये है और ये तब भी बर जाएगा अगर ये एक electron छोड़ देगा तो अगर ये एक electron छोड़ देता है तो इसमें केवल 2 ही कक्ष बसते हैं और total 10 electron बसते हैं आप दोनों कक्ष भरे हुए हैं और ये adjust है यानि आपने आपने संतूस्ट है तो जो भी metal या non-metal है वो संतूस्ट्री प्राप्त करने के लिए यानि अपने orbit को complete करने के लिए अपने octet को complete करने के लिए अपने कक्ष को complete करने के लिए या किसी को electron दे देते हैं या किसी से electron ले लेते हैं ये बहुत ही जरूरी काम है मैٹल और नोर मैटल में बोंडिन के लिए आइनिक बोंड तो यह देखी एक एक एलेक्टरोन फालतू है, सोडियम के पास और इधर दूसरी तरफ मैं बात करूँ यह देखी फालतू है ना यह देगा, किसको देगा, क्लोरिन को देगा, कैसे? क्लोरिन का नमबर 17 इसमें एलेक कितने होने चाहिए maximum इस काक्ष में 8 होने चाहिए बताया था मैंने आपको तो कितने electron की जुरूर्थ है केवल 1 sodium को एक फाल्तू है इसको एक कम है तो अगर sodium अपने एक electron किसको दे दे? chlorine को तो दोनों की बीच मितरता हो जाती है क्योंकि दोनों पाउक्टेट पूरा हो गया इसमें अपना एक electron किसको दे दिया? chlorine को दे दिया तो sodium के उपर कौन सा charge आ गया? positive, chlorine के उपर negative positive का मतलब होता है देने वाला negative का मतलब होता है electron को लेने वाला तो इस परिकार दोनों के बीच जो bond बना उसे बोलते है आइनिक आबंद तो जब भी metal, non-metal से react करते हैं कौन सा bond बनाती है? प्यारवी दियारखियो ionic bond बनाती है तो क्या लिखोगे? वहें bond या sorry, English में लिखना चाहते हैं the bond which is formed by complete transfer of electron complete transfer of electron from metal to non-metal वहें आबंद जो धातू से add हातू को electron के स्थानांतरण के कारण बनता है उसे कहते हैं ionic bond यानि ionic आबंद आगे बढ़ते हैं अब ये जो ionic bond मैंने बताया जो metal और non-metal के आपस में अभिकिरिया से बनता है इसकी properties कैसे क्या होती है? ये काफी important है और बोर्ड एक्जाम के अंदर लगभग आता है properties of ionic bond ionic आबंद की क्या विशेष्टाइं होती है clear है ना बात? पहली बात तो they are solid ये ठोस होती है नमक को आपने देखा होगा solid होता है number 2 high melting and boiling point इनका जो गलनाख है और कवतनाख है यानि कि जितने temperature पर पिंगलते हैं और जितने temperature पर उबलते हैं वो काफी जादा होता है दूसरों के temperature में कारण कि ये bond काफी मजबूत होता है और इसको तोड़ना काफी मुश्किल होता है इसमें इनका melting और boiling point क्या होता है? high होता है तीसरा ये जल में गुलंसील होते हैं soluble in water they are soluble in water और number 4 they are good conductor of electricity यानि जो भी जिनके बीचना ionic bond होगा उनमें से electricity pass यानि विदुद्धारा के चालक होंगे good conductor of electricity ये विदुद्धारा के अच्छे चालक होंगे तो ये चार properties हैं याद कर लीजिए, note कर लीजिए, note book के अंदर very very important है ionic bond की properties अब आगे बढ़ते हैं next topic की तरफ एक और important question है इस एक्टर का वो है aquiresia aquiresia ये aquiresia क्या है? हिंदी में भी इसको aquiresia ही बोलते हैं ये है क्या aquiresia? पहरे दोस्तों मैं आपको बता दूँ सुनार के पासना एक liquid होता है जिसमें अगर वो सोने को डाल दे तो सोना भी पिंजल जाता है आखिर वो liquid है क्या? उसे बोलते हैं aquiresia होता क्या है? aquiresia एक solution है एक billion है जो HCl यानि hydrochloric acid hydrochloric अमल बोल लीजिए और nitric acid HNO3 nitric अमल को तीन अनुपात एक में बनाने पर बनता है यानि कि अगर हमने 100 ml बनाना है तो 75 ml HCl लीजिए 25 ml nitric अमल लीजिए समझ में आरा ना 100 ml बनाने तो 55 ये और 25 ये तो आपका aquiresia तयार और ये इतना strong होता इतना powerful होता है कि इसमें सोना भी पिंगल सकता है काफ़ी important question है इसको भी note कर लीजिए आगे बढ़ते हैं अब हम बात करेंगे extraction of metals extraction of metal धातू निसकर्षन हिंदी में क्या बोलेंगे धातू निसकर्षन अब ये क्या है समझे इसको प्यारे विद्यारतियो धरती से जो भी धातू निकलती है वो शुद नहीं होती है प्योर फोर में नहीं होती है बिल्कुल भी gold को छोड़ दीजिए platinum को ये प्योर फोर में निकलती है लेकिन बाग की जड़तर धातू के क्या है इंप्योर होती है बहुत सारी अशुदियां उनके अंदर मिली होती है तो उनको शुद करना क्या कहलाता है धातू निशकर्षन तो धरती से जो निकलता है वो एक तरह से पत्थर टाइप होता है जिसे हम बोलते है और या हिंदी में बोलते है आयस्क होता क्या है आयस्क धरती से जो भी निकलता है धातू के साथ असुदियों के रूप में उसे हम बोलते हैं आयस्क तो आयस्क से सुद धातू पराथ करना क्या कहलाता है धातू निशकर्षन नोट कर लीजिए, आयसक से सुध धातू प्राप्ट करना धातू निश्कर्शन कहलाता है, extracting of metal from ore is called as, extraction of metal is called as extracting of metal from ore, आयसक से सुध धातू प्राप्ट करना क्या कहलाता है, extraction of metal, अब सुध धातू कैसे प्राप्ट करते हैं, धर्ती से निकलता है और, तो और मेंसे हम क्या करत एक तरफ तो सुध्धातु प्राप्त कर लेते हैं जिसे हम बोलते हैं मैटल और दूसरी तरफ उसमें जो गंदगी पचती है उसे हम क्या बोलते हैं गैंग यह नोट करें ना प्यारे विद्यार कियो अयसक से एक तरफ शुद्धातु प्राप्त कर ली जाती है उसे हम बोलते है मैटव अयसक किसे कहते है धर्ती से वो चीजे जो निकलती है जिन में से धातु प्राप्त की जाती है उसे हम बोलते है अयसक और पीछे बची हुए असुदियों को हम क्या बोलते हैं गयान बोलते हैं ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है अब आगे बढ़ते हैं गयान क्या है असुदियों जो बच जाती है पीछे अब कैसे पर आप करेंगे शुद दातू वह आपको बता देते हैं, तो अगर मैं आपको, जो हमारा पिछला चेप्टर है, चेप्टर नमबर वन की बात करें, मैंने एक सीरीज करवाई थी आपको, रेक्टिविडी सीरीज, कि कोwn धातूultur ज़ादा क्रियासील है, कोण कम क्रियासील है, एक सिरीज करवाई थी ये सिरीज करवाई थी इसको मैंने नाम दिया था reactivity series यानि कि सभी धात में एक जैसी नहीं होती कई तो बहुत किर्याशील होती हैं और कई बहुत कम किर्याशील होती हैं यहाँ पर अगर हम बात करें lithium, potassium, barium, sodium ये very reactive है यानि कि बहुत अधिक किर्याशील हैं इतनी ज़्यादा कि अगर हम इने पानी में बीडाल दे दो आग लग जाती है जो बीच वाली हैं ये वाली ये middle हैं यानि कि ना ज़्यादा reactive ना कम और अगर नीचे वालों की बात करें ये low reactive हैं यानि कि बहुत ही कम किर्याशील सोना, चांदी, तामा इनकी कीमत ज़्यादा क्यों है यही reason है कि लाखों सालों तक जब पड़ा रहता है सोना कुछ नहीं बिगड़ता किसी से कोई reaction नहीं करता इसलिए हम इनको कहते हैं low reactive यानि कि बहुत ही कम किर्याशील दात में तो अगर हमें शुद करना है gold तो मैंने बता दिया ना कि जब शुद ही है नीचे से निकला तब भी शुद है तो उसको शुद करने की आवसकता नहीं है लेकिन ये तो बहुत किर्याशील है इनको कैसे शुद करेंगे middle वाले को कैसे शुद करेंगे तो इस series से आपको पता लग जाएगा तो एक एक करते हैं पहले हम करते हाई reactive जो very reactive है उनको कैसे करेंगे शुद extraction of ore या metals high reactive metals high reactive metals जो high reactive है उनको कैसे शुद करेंगे उनसे कैसे हम अशुदियों को दूर करेंगे तो प्यारे विद्यार्थियों इनको समझने के लिए एक सिंपल सा सी दाथ मैं आपको बता देता हूँ अगर एक पर्सन है वो आम जिंद्गी से भटक जाता है सुपोस कीजिए सोसाइटी से दूर हो जाता है और गलत कामों में लग जाता है अगर वो माल लोग छोटी मोटी चोरी करता है तो उसको प्रिश्मेंट मिल जाती है उसी के पोल्डी तो लोर रेक्टिव को सुध करना काफी असान है क्योंकि ये किसी से अभिकरिया नहीं करते हैं बिल्कुल शाथ रहते हैं वो शाथ लोग अमेशा सुध रहते हैं और बच्चा भी देखा हो आपने क्लास में अगर शिरार्ती है ना बहुत ज़दा तो वो आंतोर पर छोटी मोटी चोट खा लेता है वही होता है हाई रेक्टिव के साथ ये बहुत जा शिरार्ती है और जो बीच वाले है ये किसी से नहीं थोड़ा असान है और नीचे वाले जातर प्यूरी होती है तो पहले हम किन को करते हैं? नीचे वाले को कर लेते है या उपर वालों को, चलो उपर वालों कर लेते है एक्जाम्पल देता हूं में ये जो हाई रेक्टिव है, मालो ऐसा परसन है बहुत रेक्टिव है, किसी का भी सिर्फोर देगा किसी से भी रड़ाई कर लेगा या इतना रियक्टिव है अगर मालो सुपोज करो उसने किसी का मडर कर दिया तो क्या होगा आपको मालूम है ना फांसी होगी या अमेरिका या सोरी मुझे नहीं मालूम कुछ कंट्रीज में ऐसा है कि फांसी देने के लिए इलेक्ट्रिक चेर पे बिढ़ाया जाता है क्लीर है ना तो इलेक्ट्रिक चेर पे बिढ़ाया जाता है तो और वहीं पर उसको करेंट दिया जाता है उसकी मृत्ति हो जाती है ऐसी इसी प्रकार अगर हाई रेक्टिव को शूद करना है तो इनको भी electric current देना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा इनको dissolve करके एक विकर में डाल लीजी और दो road डाल दीजी इन दो road को हम कहते हैं एक को बोलते हैं cathode और दूसरी road को बोलते है anode positive charge negative charge जब हम इनको battery से जोड देते हैं जब हम इनको battery से जोड देते हैं और जब इनमें से current pass होता है और metal का जो भी solution है हम IASP को पिंगाल करके इस विकर में डाल लेते हैं तो जब current pass करते हैं तो क्या होता है कि जो शुद धातू होगी वो cathode के चारों दर विकटी हो जाएगी और जो impurities होगी वो anode के नीचे अशुद या impurities कहाँ पर deposit हो जाएगी anode के नीचे और शुद धातू pure metal कहाँ पर deposit होगा cathode के उपर तो इनको सुदारने का तरीका यही है इसे हम क्या बोलते हैं electrolysis तो अगर आपका paper में आता है कि high reactive metals को कैसे शुद किया जा सकता है तो आपने बताना है कि इनकों हम electrolysis करते हैं तो electrolysis में क्या होता है इसके जो भी आयसक है उसको पिघाल करके बीकर में डाल दिये जाता है और एक तरफ cathode और एक तरफ anode दो रोड लगा दी जाती है और जब इनमें से वाल इलक्री कर्डी इस पास थ्रो इट दा प्योर मेटल इस रिपोजिटेट कैथोड शुद धात में कैथोड पर डिपोजिट हो जाती है और इम्पूटीज आर डिपोजिट दिलो एनोड और असुदिया एनोड के निचे शत्र हो जाती है तो इनको इस परकार शुद किया जाता है अब हम बात करते हैं मिडल रियक्टिव यानि कि जो बीच में हैं उनको कैसे शुद करेंगे मैगनेशियम है, जिंक है, कैल्शियम है extraction of middle reactive elements मध्य किर्याशील जो धात्वी हैं उनको कैसे शुद किया जाएगा तो जो बीच में है न, ये धर्ती से निकलती है दो रूपों में या तो वो निकलेंगी, उनके साथ मिला हुआ मिलेगा sulphide आपको, क्लीर ना बात यहाँ पर जैसे मालोग कैल्शियम है कैल्शियम धर्ती से निकलेगा तो जैतो sulphide के रूप में निकलेगा या फिर निकलेगा कार्बोनेट के रूप में ये अशुदिया इनके साथ mostly होती है तो अगर वो धर्ती से निकलता है sulphide के रूप में तो उसकी हम करवाते हैं roasting जैसे हिंदी में बोलते है भर्जन भर्जन करवाएंगे बहीं का क्लीर है बात यहाँ पर और अगर वो निकला कार्बोनेट के रूप में तो उसका हम करवाएंगे calcination जैसे हिंदी में बोलते है निस्तापन यह difference भी आ जाता है कि भर्जन और निस्तापन में क्या अंतरे भर्जन और निस्तापन में क्या अंतरे भर्जन क्या होता है कि जो sulphide ores है यानि जिनके साथ sulphur है sulphide ores को oxygen की उपस्तिती में गरम करना और जो carbonate ores है जिनके साथ carbonate है उनको oxygen की अनुपस्तिती में गरम करना absence of oxygen इसको heat की आमने oxygen की उपस्तिती में और इसको heat की आमने oxygen की अनुपस्तिती में समझ में आ गया ना लिखो कि कैसे सलफाइड ओस आर बांट इंदा प्रजेंस अब उक्सिजन टू फॉर्म ओक्साइड तो इनसे क्या बन जाता है प्यारे विजारतियो ओक्साइड बन जाता है क्लीर है ना बात यहाँ पर बैलस करने के लिए आपर टू लगाईए इधर भी टू लगा लीजिए और इधर भी आप टू लगा लीजिए ठीक है ना बात यहाँ पर और इसी परकार जो कार्बॉरेट एस्ट है उनको हम हीट करेंगे तो इनका भी क्लीर है बात यहाँ पर तो अब दोनों ही हमें किस रूप में मिल गए ऑक्साइड की रूप में यानि दोनों एक ही रूप में परिवर्तित कर दिया हमने अलग-अलग मैथर से रोस्टिंग करवा के सलफाइडोर्स की और कैल्शिनेशन करवा के कार्बॉनेटोर्स की तो अभी भी यह शुद नहीं है क्योंकि इनके साथ क्या उक्सिजन है तो उक्सिजन को अड़ाने के लिए हम क्या करते हैं अब चेयन करते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं रिडक्शन पहले चेप्टर में मैंने आपको बताया था, reduction क्या होता है पहर भी धार्थियो, oxygen का निकलना या hydrogen शुद नहीं है, जैसे हमें क्या मिला भी calcium oxide, इसका हम reduction करवा देते हैं, reduction means किसी से भी reaction करवा देते हैं, जो इससे ज़्यादा reactive है, या फिर carbon से करवा देते हैं किसी से भी, तो क्या होगा, ये बिल्कुल pure हो जाएगा, समझ में आ रहा है आपको, ये बिल्कुल क्या हो जाएगा, pure हो जाएगा, ये high reactive से भी करवा सकते हैं, जैसे यहाँ पर lithium से करवा देंगे, तो lithium भी high reactive है, वो इसकी oxygen को ले जाएगा, LI2O, बात clear है न, समझ में आ गई आपको, तो इस प्रकार हम क्या करवा सकते हैं, उनका upstream करवा सकते हैं, जिससे धातू क्या हो जाएगी, बिल्कुल pure हो जाएगी, तो ये था middle reactive का, पहले हमने क्या करवाया, अगर sulfide है तो roasting, carbonate है तो calcination, और उसके बाद से step number two, reduction यानि up chain, तो अब हम शुद धातू प्राफ्ट कर सकते हैं, और जो low reactive हैं, जातर सुद ही होते हैं, अगर शुद नहीं भी है, तो हमें क्या करते हैं, उनका heat कर देते हैं simple, जो low reactive हैं, extraction of low reactive metals, कम किर्याशिल धातूं का निस्कर्शन, तो उनको simple heat कीजिए, बस हो गया काम उनका, heat कीजिए, copper oxide है, heat कर दो बस, simple, या reduction करवा दिये, carbon के साथ में, तो metals अलग हो जाएगा, और impurities अलग हो जाएगी, यानिकि इनका simple up chain करवा के भी, इनको शुद किया जा सकता है, simple heat करके भी, इनको शुद किया जा सकता है, very simple, तो आपने ये चीज़, आपने ध्यान लखनी है, low reactive तो बिल्कुल pure है न, अगर कोई बच्चा बहुत ही, कभी शरार्ट करता ही नहीं है, और कभी एक दिन कर दिया, अगर इनको simple heat भी करते हैं, तब भी ये शुद हो जाते हैं, clear है बात यहाँ पर, तो ये था extraction of metal, सभी का मैंने आपको बता दिया, high reactive कैसे शुद करेंगे, middle reactive कैसे शुद करेंगे, और low reactive कैसे करेंगे, उसके बाद भी अगर metal प्योर नहीं होता, तो हम उसकी electrolytic refining करवा सकते हैं, last में एक step रहता है, जो सभी के लिए किया जा सकता है, electrolytic refining, clear है ना, जैसे हमने copper को शुद करना है, तो copper को copper sulfate के solution में डाल दीजिए, तो एक तरफ लिए आप impure road लिए को पर की, ठीक है, इसे हम बोलते है ऐन Ode, और एक तरफ लिए यह cathode, यह होती है pure road गोपर की, तो जब हम electricity pass करते हैं, वही जैसे हमने electrolysis में किया, तो वही सेम होगा, यो pure metal है वो इदर ही कथा होजाएगा, और थोड़ी बहुत impurities हैं तो इसके नीचे इकठा हो जाएगी यह सभी के साथ किया जा सकता है जिसे हम बोलते हैं electrolytic refining last step यह रहता है यह आप सभी के साथ कर सकते हैं तो यह था हमारा कि हम कैसे दात्वों की nishkarशन करते हैं extraction of metals अब हम बात करते हैं अब यह क्या होता है अगर हमें जंग लगने से बचाना है तो एक तरफ तो paint कर सकते हैं दूसरा तरीका क्या है दूसरा है कि दो या दो से अधिक जब metals या non metals को हम मिलाते हैं तो उसे हम कहते हैं alloy when two or more metals and non metals are combined together to form alloy उसे हम mishraatu कहते हैं तो जैसे हम बात करें steel की तो steel किसे मिलके बनता है iron और carbon से clear है ना बात यहाँ पर तो यह जो मishraatu होते हैं इनमें चल नहीं लगता इसलिए आम तोर पर यह बनाए रहाती हैं इसी परकार अगर पीटल की बात करें पीटल, brass यह किससे मिलके बनता है copper or zinc यह भी note करें ना one marks में very important है इसी परकार bronze bronze medal आपने बहुत सुना होगा काश्य पदक किससे मिलके बनता है यह काश्या यह बनता है प्यारे विद्यार थी copper or team इसी परकार आपने soldier सुना होगा जिसका इस्तेमाल आम तोर पर TV वेगारा के अंदर या radio में या जो भी instrument है उनमें टांका लगाने के लिए किया जाता है वो है lead or team इन से मिलके बनता है soldier और अगर किसी भी metal के साथ mercury मिला हो किसी के साथ भी इनमें से किसी के साथ भी अगर पारा मिलाया जाए तो ऐसी मिशरधातू को हम बोलते है amalgam कोई भी हो यहाँ पर amalgam तो यह थी मिशरधातू क्यों बनाई जाती है मैंने आभी आपको बताई दिया क्योंकि इनको जंग नहीं लगता life लंबी होती है तो इसलिए इनको बनाया जाता है तो प्यारे विद्यार्थ्यू यह था हमारा आज का topic metal and non metal कल हम बड़ा topic करने जाएंगे carbon and its compound काफी पड़ा है हो सकता हमें दो पार्ट में भी करना पड़े लेकिन अच्छे से करेंगे ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए carbon and its compounds एक question मैं आपको घर से करने के लिए दे देता हूँ यह आपने घर से करना है what is thermite reaction thermite अभीकिरिया क्या होती है उधार्ण दीजिए what is thermite reaction thermite अभीकिरिया क्या होती है give example यह मैंने आपको नहीं करवाया यह घर से करने के लिए आपका homework है इसके लाव exercise यह question कीजिए अगर दिक्कत आती है तो हम जल्द ही आपके लिए इसी channel के उपर सभी chapters के solution भी डाल देंगे अगर आपकी requirement है तो तो जुडे रही हमारे साथ घर पे बैटके त्यारी कीजिए अपने आपको सुरक्षित रखिए और इस जंग से जीतिए Thank you very much Dear students As you very well aware that these days India is fighting against a very minute object that is coronavirus COVID-19 So it's our moral duty that we should work from home and I also order to all my dear students that you should also stay at home because this is the only method by which we can defeat this deadly virus Now let's start Today's topic Carbon and its compound Carbon and its compounds Carbon and its compounds Dear students I want to tell you about this topic that this topic Carbon and its compounds is the biggest topic इंत्य आपको हैOhio आपको है जाएगा है सबसे जादेकों है आपको अगर जाएगाहाएगा, एक्जाम के अंदर आपको इसको ही टोपीक आने वाला है तो इसको अच्छे से कीजाएभरा, हम कोशेज करेगे कि को पार्ट में डिवाइड करें हम इसका Part 1 कर लेते हैं क्योंकि लंबा टूपिक आपके लिए भी काभी मुश्किल होता है तो हम इसका Part 1 कर लेते हैं और आज ही हम इसका Part 2 भी करेंगी तो स्टार्ट करते हैं Carbon and its Compound प्यारे विजार सियों Carbon के अगर हम बात करें Carbon Carbon एक ऐसा element है पूरी कमिस्ट्री के अंदर जिसके जितने भी कमपाउंड है उसे हम Organic कमिस्ट्री के नाम से जानती है देखे Carbon अपनी आप में अनोखा है इतने सारे कमपाउंड बनाता है जितने बाकी सब ही नहीं बना पाती क्या कारण है कि Carbon अपने आप में एध्वीतिय है पहला question यही है और हम स्टार्ट करते हैं यहीं से देखे अगर Carbon की बात करें तो मैंने आपको फस्ट दे बताया था कि Carbon का नंबर होता है 6 6 का मतलब कि पहले और्बिट में इसके 2 electron और दूसरे और्बिट के अंदर इसके 4 electron आते हैं तो आउटर मोस्ट और्बिट यानि बाहरी और्बिट में इसके कितने electron है 4 तो इसका मतलब यह हुआ कि इसकी जो Balancy है जिसे हम संयोजगता कहती है यहाँ पर हम Bilingual method यूजज कर रहे है English Medium वाले बच्चे भी उतमा ही समझेंगे जितना Hindi Medium वाले दोनों को हमें एक साथ करवाऊंगा ताकि किसी को दिक्कत ना आई Balancy means होता है संयोजगता यानि कोई कितने electron छोड़ता है या कितने लेता है उसे हम बोलते हैं Balancy यानि संयोजगता तो कारवन की संयोजगता कितनी है 1,2,3,4 यानि कि ये चार electron किसी के साथ दे सकता है शेयर कर सकता है कुछ भी कर सकता है तो ये कारवन ऐसा compound है जिसकी Balancy 4 है तो इस कारण अपने साथ ये चार Hydrogen यानि Single Balancy वाले और 2 Oxygen डबल वैलेंसी वाले जोड सकता है दोनों में से कोई एक या चार Hydrogen जोड़ेगा या दो Oxygen समझ में आ रहा है ना चार वैलेंसी है मतलब चार लोगों को अपने साथ जोड सकता है जिनकी वैलेंसी एक-एक है जैसे Hydrogen है तो अगर मैं बात करूँ Carbon की तो अपने साथ चार Hydrogen जोड सकता है जिसे हम Methane कहते है तो पहला जो Reason है Carbon इतने सारे Compound बनाता है लंबी Chain बन जाती है Carbon Compound की उसका Reason पहला यही है Its Valancy is 4 इसकी सयोजकता 4 होती है इसलिए अपने साथ यह चार एक Valancy वाले चार Element को जोड सकता है प्लिए रहा ना बात दूसरा इसकी जो Property है वो है इसकी एक ताकत Carbon की वो ताकत है Catination Power Catination Power इसे हिंदी में कहते है Sringlund प्रकर्टी Carbon एक ऐसा योगिक है जो अपने साथ कितने भी Carbon जोड सकता है समझ में आरा ना मैं क्या कह रहा हूँ अपने साथ एक, दो, तीन, चार, पांच अनेकों Carbon को जोड सकता है इस Power को कहते है Catination Power Carbon has ability to form Last number of compounds by joining another Carbon Atoms तो इसे हम कहते है Sringlund प्रकर्टी तीसरी जो चीज है Multiple Bonds Carbon बहुत सारे Bonds बना सकता है बहु आबंद कहते हैं इंदिय में से हम बहु आबंद यानि Carbon दूसरे Carbon के साथ एकल आबंद यानि Single Bonds भी बना सकता है Double Bonds यानि Three Bonds भी बना सकता है और Triple Bonds यानि Three Bonds भी बना सकता है ये तीन विशेषताएं है Carbon की जिसके कारण Carbon की बहुत लंबी लाइन लगी हुई है compound की, अनेकों compound बनाए हैं अकेले carbon के अपनी chemistry है जिसे हम organic chemistry के नाम से जानते हैं वही topic हम करने जा रहे हैं आज carbonated compound पहला question यही था कि carbon इतने सारी होगी क्यों बनाता है, answer आपके सामने है अब हम बात करते हैं कार्बन के कितने रूप है जिसे हम कहते हैं allotropy allotropy, हिंदी में हम बोलते हैं अपर रूपता अपर रूपता क्या होता है allotropy किसी भी element का एक से ज़्यादा रूप में पाया जाना उसे कहते हैं allotropy समझ में आ रहा है न occurrence of any element in more than one form किसी भी ततव का एक से ज़्यादा रूपों में पाया जाना आपर रूपता कह राता है मैं दोनों medium को एक साथ कर रहा हूँ बिल्कुल दिक्कत नहीं आने जी आपको तो कार्बन तीन रूपों में पाया जाता है धर्ती के उपर एक है diamond याने हीरा दूसरा है graphite graphite तो आप सभी जानते है pencil का सिक्का जो होता है वो graphite ही होता इंगलिस में लिख देता हूँ में graphite और तीसरा है fullerine fullerine तो कार्बन कितने रूपों में पाया जाता है तीन रूपों में fullerine प्लेरा बात यहाँ पर हीरा, graphite और fullerine तो diamond में क्या होता है एक कार्बन के साथ चार अन्य कार्बन जुड़े होते इस परिकार से जबकि graphite के अंदर एक कार्बन के साथ केवल तीन कार्बन जुड़े होते है और एक electron यानि पुल चार जुड़ सकते है तो चोथा electron इसका खाली है तो यहाँ पर मैं एक और बात बताना चाहता हूँ कि diamond जो होता है घीरा वो electricity को conduct नहीं करता है विदुधारा का चालन नहीं करता जबकि grey point की बात करीं तो यह विदुधारा का चालन इसलिए करता है क्योंकि इसके अंदर एक electron free है जिसके साथ कुछ नहीं जुड़ा हुआ यह free electron के कारण ही यह electricity को conduct करता है समझ में आ रहे है और तीसरी बात का है fully ring इसकी जो shape होते है वो football के game जैसे होती है जैसे football के game के अंदर इस परकार की hexagonal यानि शट बुज होते हैं और इस परकार के punch बुज होते हैं पूरी football में तो मैं आपको बता तो fully ring के अंदर बीश तो होते हैं hexagonal ring यानि की shut bush और 12 होते हैं pentagonal ring यानि punch बुज ये structure होता है fully ring का और ये team क्या थे carbon के allotrop यानि की upper root अब आगे बढ़ते हैं जो main इस chapter का मकसद है आपको समझाना वो है IUPAC naming IUPAC naming अब आप पूछेंगे कि सर ये IUPAC name क्या है तो प्यारे विद्याक्थियों मैं आपको बता दूँ कि जिस परिकार अगर आप paddle जा रहे हों तो कहा जाता है कि आप paddle जा रहे हैं अगर आप two wheeler पे जा रहे हूँ तो बोलते हैं हम ये bicycle पे जा रहा है या motorcycle पे जा रहा है अगर आप three wheeler पे जा रही है तो हम बोलते हैं आप रिक्षा पे जा रही है ओटो में जा रही है और अगर आप four wheeler में जा रही है तो हम बोलते हैं car में जा रही है I.U.P.A.C. का नाम है I means होता है International International U means होता है Union For P means होता है Pure और A means होता है Pure and A means Applied और C means होता है Chemistry तो I.U.P.A.C. का मतलब है International Union for Pure and Applied Chemistry इसकी जुरूरत क्या है देखिए हम स्वाइस पूरे वल्ड के लोग सीखते हैं और सब जगे Universal है सबी Countries में एकी जैसी है इंडिया में थोड़ा पहले सीखते है बाकी Countries हमारे जितनी advance नहीं है Science की बात कर रहा हूं यहां पर जो आप यहां 10th में सीखते हैं वो 12th के अंदर बाकी Countries के अंदर सीखी जाती है बड़ी खुसी की बात है हमें अपने Countries में प्राउड भी होना चाहिए तो लेकिन सब जगे एक जैसा है तो हमने क्या किया जो भी नाम हम दे रहे हैं वो International Name देंगे उसको यानि जो आप इंडिया में पढ़ेंगे वही चीज़ों England, America, German वगेरा में पढ़ी जाएगी तो इसलिए हमने क्या किया सभी जो Carbon Compounds के Name दिये वो IUPAC दिये means पूरे वर्ड में एक जैसे दिये उसे हम कहते है IUPAC Name तो आप इन नेम को याद कर लीजिए और आप इनको समझे कि अगर आपने इनको याद किया तो आप पूरे वर्ड की साइंस को सीख रही है समझ में आ रहा है ना? तो मैं आपको बता दूँ प्यारे विद्यार क्यों पहले आप समझ ये जैसे मैंने साइकल का एक्जामफल दिया पैदल का दिया रिक्षा का दिया अगर अकेला Carbon है तो उसे हम Math कहते है Math याद कर लीजिएगा Hindi में भी same है No problem, Math clear है ना बात यहां पे? Math और अगर आप दो Carbon जुड़े हुए हैं आपस में तो उसे हम बोलते हैं clear है? Hindi में लिखनी कि मेरे हिसाब से आप शेक्ता नहीं है आपको समझ में आरा ना च्यार कारबन है तो उसे हम Bute बोलते हैं तो मैं इंगलिस के लिखूँगा Hindi Vyazities है But नहीं है यह Bute है यह ज्यान रखना अगर पांच कारबन है तो उसे हम Pant बोलते हैं छे कारबन है तो उसे हम Hacks बोलते हैं साथ कारबन है तो उसे हम Hapt बोलते हैं आठ और ऑफ कारबन है तूसे हम कोट बोलते हैं नो कारबन है तूसे हम नोन बोलते हैं नोन चीके न और एकर दस कारबन है तूसे हम भोलते हैं deux u यह चीज आपने याद रखना है डेक नोट दिसम्बर के लिए भी यह वर्ड यूज होता लेकिन यहाँ पर हम डेक बोलेंगे तो पहले आप यह नाम याद कर लेजिए आपके लिए बहुत असान हो जाएगा इस सेक्टर को समझना और इस सेक्टर से जुड़े हुए तमाम चीज़ों को समझना मैथ एक्ट प्रोब ब्यूट पैंट हैग्स है ओक्ट नोल और डेक तो यह कार्बन के दस नेम और भी है लेकिन आपके लिए दस काफिर हैं तो अब इनसे कैसे काम लिया जाएगा कैसे हम नेमिंग याद करेंगे आई-उ-पी-अ-सी नेमिंग देखिए यह प्यारी त्यार्थियो मैंने जसा आपको बताया था की कार्बन सिंगल बॉंड भी बनाता है और कार्बन ट्रीपल बॉंड भी बनाता है यह कार्बन की विचेशता है तो अगर carbon carbon के बीच में single bond हो याद रखना carbon carbon के बीच single bond हो तो जो नाम मैंने आपको बताया math, math, probe उसके आगे एन लगा दीजिए एन तो complete name बन जाएगा जैसे आपका name है Sunil Kumar तो Sunil आगे वाला word हुआ ना और Kumar पीछे वाला तो अगर carbon carbon के बीच single bond है एककलाबद है तो आप AIN लगा दीजिए double bond है तो AIN लगा दीजिए और triple bond है तो Y N की इसे AIN बोलेंगे हिंदी में और इसे बोलेंगे AIN clear है ना बात यहाँ पर समझ में आ रहा है रहा हुआ उसे बोलेंगे AIN यह आपने ध्यान रखना है AIN तो एन, एन और आइन ये आपने ध्यान रखना है अगर आप से कोई पूछ ले अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ IUPAC naming मान लीजी ये है कितने कार्बन है बताई यहां पर एक ही है न और यहां पर एकल बॉंड है पता लग जाएगा न क्योंकि सिंगल बॉंड रहेगा कार्बन हाइड्रोजन के बीच में तो इसका नाम क्या होगा मैथ और लास्ट में क्या लगाएगी एन और जो double और triple bond की बात करूँ मैं तो अकेले carbon की बीच में तो double bond हो नहीं सकता कम से कम कितने carbon चाहिए double bond के लिए दो चाहिए ना तो इसको मैं खाली छोड़ देता हूँ यानि कि यह एक carbon के अंदर ना तो double bond हो सकता है ना triple यह carbon की बात कर रहा हूँ अगर दो carbon जुड़े हुए हैं इस परिकार से कितने carbon दो और मैं यहाँ पर एक और बाद आपको बता दू कि carbon अपने साथ कितने bond बना सकता है चाहर क्योंकि इसकी balance कितनी है चाहर तो यह carbon भी अपने साथ 3 hydrogen जोड़ लेगा और यह भी 3 क्योंकि 3 hydrogen और एक यह bond दोनों का कॉम बने यह इसके लिए भी गिना जाएगा और इसके लिए भी तो 3 hydrogen और एक यह bond total bond कितने होगे? 4 और इस carbon के भी 3 hydrogen और एक यह bond total bond कितने होगे? 4 न 4 से कम बनाएगा न 4 से जादा तो यहाँ पर आप देख सकते है कार्बन के बीच कौन सा बोंड है सिंगल बोंड तो सिंगल बोंड कितने कार्बन एक दो तो दो कार्बन हो तो क्या कहते है एथ और सिंगल बोंड के लिए क्या लगाते है एन तो इसका नाव हो गया एथेन समझ में आ रहा है ना double bond वालों को alkyne देते हैं और triple bond वालों को हम alkyne बोलते हैं ये clear है न fact तो अगर carbon carbon में double bond है तो उसका नाम क्या होगा पहले मैं इसके 4 bond पूरे कर देता हूँ इस carbon के 2 bond ये है तो कितने hydrogen और लगाँ दो इसके भी 2 ये गिने जाएंगे तो कितने और लगाँ दो ठीक है ना दोनों के 4-4 bond होगे clear तो इसका नाम क्या होगा एक तो common ही है और मैंने आपको बताया था कर double bond हो तो last में क्या लगाना है E and E इसके लिए क्या लगाना है Y and E और इसके लिए क्या लगाना है A and E clear है ना तो मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ E and E तो इसका नाम हो गया E clean clear इसी परकार अगर triple bond हो ठीके अब इस carbon के तीन bond होगे तो कितने hydrogen जोड़ू 4 पूरे करने ना तो एक ही जोड़ता हूँ इसके भी 3 होगे तो कितने hydrogen जोड़ू E clear तो दो carbon है तो नाम वही रहेगा एक और मैं लास्ट में क्या जोड़ता हूँ इसके Y and E तो इसका नाम हो गया E clean clear समझ में आ गया ना अब इसी परकार से अगर तीन-तीन carbon हो तो उसका नाम क्या रहेगा बताईए बीच में मैंने 2 hydrogen क्यों लिखे ये भी पता होना चाहिए आपको क्योंकि 2 hydrogen यानि 2 bond तो ये हो गई एक bond ये 2 रेक 3 और एक इसके इधर bond है तो total bond कितने हो गई 4 इस carbon के 3 hydrogen यहाँ पर है यानि 3 bond यहीं हो गई और 4 बोंड ये इसके भी 4 और इस carbon के 1 bond ये और 3 hydrogen इसके bond भी कितने होगे 4 तो 4-4 bond आपने बनाने है तो यहाँ पर हम देख सकते है carbon carbon के बीच कौन सा bond है single bond तो 3 carbon का नाम क्या होता है pro और क्या लगाएंगे in propane इसी परकार इसको क्या लिखेंगे अगर 3 carbon है और triple bond है sorry double bond है तो इसका नाम रहेगा प्यारी विद्यार की हो propane और triple bond है तो propane समझ में आगया इसी परकार 4 carbon इसको क्या बोलेंगे but था ना तो एन लगाएंगे butane इसको butane 4-4 carbon पूरे कर देना सभी के यह ध्यार नगना आपको और इसमें butane clear 5 carbon हो तो इसे बोलेंगे pentane इसे बोलेंगे pentane और इसे बोलेंगे pentane very simple अब आप नाम समझ गए काम समझ गए और आपको यह भी पता लग गया कि single bond वाले के क्या नाम होती है double bond की क्या triple bond की क्या एक बर जब आपने 10 तक गिंते ही याद कर रही न carbon की math hat, probute pent, hex hat, oct, non, deck तो यह कोई दिक्कत ही नहीं है फिर आपको दिक्कत गिल्कोल नहीं आएगी 6, 7, 8, 9, 10 सभी के फटावट कर लेते 6 carbon तो hex होता है तो यहाँ पर क्या लगाएंगे aim इसमें hex aim और इसके लिए क्या लगाएंगे hex aim इसी परकार 7 carbon है तो इसमें heft aim heft aim heft aim very simple 8 carbon है तो इसमें oct aim oct aim अगर double bond वाले हैं 8 carbon है और बीच में double bond है तो octine और अगर triple bond है तो octine no carbon है no name double bond वाले है no carbon है तो no name number of जो positioning of double bond है वो higher classes में आपको बताए जाएगा फिलाल आप इतना समझ लीजिए और अगर triple bond है तो no nine अगर single bond वाले 10 carbon है dekin double bond वाले 10 carbon है dekin और triple bond वाले है तो dekin मेरे इसाव से अब आपको पूरे name याद हो गए carbon compounds के single bond वाले भी double bond वाले भी और triple bond वाले भी अब आप मार नहीं खाने वाले अब मैं आपको दूसरी चीज़ बताने जा रहा हूं जिसे हम बोलते हैं functional group functional group functional group हिंदी में हम इसको बोलते हैं परकरियात्मक स्मूव परकरियात्मक स्मूव ये क्या सीज़ है देखिए जो नाम मैंने आपको बताए जैसे माल लोग किसी का नाम है सुनील कुमार समъझ में आ गया अगर वो सुनील कुमार देशवाल है या सुनील कुमार सुपोस कि इस ये वो भाटिया है सुनील कुमार वो देश पांडे है कुछ भी है तो जो तीसरी चीज जुड़ेगी उसे हम कहते हैं functional group यानि कि वो group जो carbon carbon श्रिंखला के साथ जुड़कर उसका नाम और उसकी property दोनों बदल देते हैं those group which are attached to carbon chain and change their properties as well as their name are called as functional group समझ में आ गया तो 4-5 functional group है वो जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ carbon के साथ क्या-क्या जुड़ सकते हैं जिससे उनका नाम थोड़ा बहुत बदल जाता है तो पहला functional group मैं करवा रहा हूँ OH इसे हम बोलते हैं alcohol हिंदे में लिखूँ है इंगलिस में लिए इंगलिस में लिएता हूँ alcohol दूसरा functional group है CHO इसे हम बोलते हैं aldehyde सेम है हिंदी इंगलिस में कोई दिक्कत नहीं आएगी तीसरा functional group है COOH इसे हम बोलते हैं carboxylic हिंदी में अमल बोलिंग और इंगलिस में acid carboxylic acid और चोथा functional group है ketone इस परिकार लिख सकते हो आप इसको C double bond O कई जगें ऐसा भी लिखा मिलेगा तो confusion नहीं होना एकी बात है carbon oxygen में हमेशा double bond ही रहता है तो confusion नहीं होना दोनों एकी बात है तो तो ये चार functional group भी आपको पता होने चाहिए अब इनका role क्या है जब भी ये carbon के साथ जुडेंगे जैसे माल लो एक carbon है और इसके साथ OH जुड गया तो इसके नाम में क्या प्रिवर्तन आया पहले इसका नाम क्या था एक carbon होता तो अब इसके बताया था आपको और जब OH जुड गया तो लास्ट का E कटके all लग जाएगा बस बात खत्म तो इसका नाम हो गया methynol क्या नाम हो गया इसका methynol तो ये याद रखने आपको ये एक तरह से suffix है हिंदी के अंदर जो परते होते ना परते समझ लेजिए suffix इंग्लिस वाले कि लास्ट का E काटके अगर अलकोहल जुड़ा हुआ है तो आपने ON लगाना है अगर aldehyde जुड़ा हुआ है तो आपने AL लगाना है carboxlic acid जुड़ा हुआ है तो आपने लगाना है oic acid या हिंदी में oic amal कह सकते हैं और अगर ketone जुड़ा हुआ है तो आपने o n e लगाना है हिंदी में इसका परना जो pronunciation है वो on आएगा ना कि one यह जान रखना आपने on clear है बात यहां पर तो यह बिल्कुल simple है मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत आएगी अब जैसे मैं आपको बताता हूं carbon गिनो और जितने carbon हो साथ में यह लगा दो बस जैसे हैड का CS3 CH2 CHO अब इसमें खुद में भी carbon है तो यह भी counting में आएगा तो गिनो carbon कितने यह दो तीन तो तीन carbon का नाम मैंने क्या बताया था आपको प्रोपेन तो लास्ट का ही काट की प्रोपेन और ब्यूटेन और तो नल बोलेंगे सिंपल प्रोपेन नल क्लियर अगर इसी परिकार देखें को एग्जम्पल देता हूं इसी का मैं carbon गिलो पहले एक दो तीन चार पांच यह पांच वा carbon यहां है न यह देखें तो पांच carbon का नाम क्या बताया था मैंने प्रोपेन लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है CHO के लिए last का ही काटके क्या लगाना होता है AL तो इसका नाम हो गया पांच कारबन न पैंटेन तो लास्ट का ही काटके AL लगा दिया तो इसका नाम हो गया पैंटेनल clear इसी परकार अगला एक्जामपल लेते हैं यह देखिए यहां पर देखिए क्या जुड़ा हुआ है यह जुड़ा हुआ है इसका नाम है कार्बुक्सलीक एसिद इसके लिए क्या खरते हैं यह काटके AL जोड़ते हैं बिल्कुल सिंपल कारबन गिल लिजी एक दो तीन तो पेंटेनोईक एसिड कारबन गिल लो लासकाई काट दो और रोईक एसिड लगा दो बिल्कुल सिंपल अब बात करते हैं किटोन की यह इन सभी से अलग है किटोन नमबर चार किटोन नमबर चार जो है वो किटोन है यह अलग क्यों है क्योंकि किटोन के लिए कम से कम तीन का कारबन होने चाहिए किटोन जो है किटोन का जो सिम्बल है वो है सिविक लिख सकते हैं किया कि यिये dessin का रूवल Keep यह भी हो सकता है है, नेकिन कम से कम तीन कार बन होनी चाहिए पाच गर पने यह भी किर नहीं हो तो यह देखिए यह भी किण होने तो कम से कम तीन होने चाहिए तो इसका नाम क्या होगा, तीन कार्बन का नाम क्या होता है बताए, ये प्रोपेन होता है और इसके लिए मैंने क्या आपदाए था, इह काटके ओन लगाना है, O-N-E ओन बोलते हैं, इसको वन नहीं बोलते तो इसका नाम क्या हो गया, प्रोपे नोन, तो चार कार्बन वाले का क्या होगा बताओ, ब्यूटेन प्लस ओन, क्या बन गया, ब्यूटेनोन, पांच वाले का क्या होगा, पैंटेन प्लस ओन, क्या बनेगा, पैंटेनोन, तो ये थे हमारे functional group, बिल्कुल सिंपल है, कोई दिक सी नेमिंग 10th क्लास तक के लेवल की तो आगी गई होगी अब मैं बताता हूं next topic चलते हम उसके बाद हम reactions part 2 में करेंगे आज ही हम इसका part 2 भी करेंगे carbon and compound का तो अब मैं एक और question लेता हूं what are saturated and non saturated carbon compounds what are saturated and non saturated carbon compounds saturated क्या होते हैं बताइए आप पहले जिन carbon के बीच में जैसे मैंने आपको दाया था carbon तीन परगार के bond बनाते हैं single B, double B और triple B जिन carbon के बीच में single bond होता है उसे हम कहते हैं saturated carbon atoms जैसे methane, methane, propane जो first वाले करवाई थे और जिनके बीच में double या triple bond होता है उसे हम क्या बूलती है non saturated carbon compounds clear है ना बात यहां पर समझ में आगी saturated मतलब जिन carbon के बीच में single bond है और जिन carbon के बीच में double या triple है यानि कि जो ethene, propane, butene, pentene या ethane, propane वो जो थे वो सारे के सारे क्या थे non saturated थे, मेरे साथ से आपको समझ में आ गया होगा तो यह आज का topic था हमारा part 1 part 2 carbon and its compound part 2 आज ही हम discuss करेंगे evening के अंदर तो वो आप देखना ना भूले और साथ साथ प्यारे विद्यार्थियों आप exercise करते रहे और एक दू मैं आपको question भी देता हूँ वरकिन की नाम बताने आपको इसका नाम बताओ, 2 carbon single bond number 2, इसका नाम बताओ, 3 carbon और single bond इसका नाम बताओ, 2 carbon है और दोनों के साथ last में OH लगा हुआ है एक इसका नाम बताओ, total carbon 3 है और COOH है और इसका नाम बताओ, ये total 4 carbon है और बीच में ketone function group है तो ये आपका जो homework है आज का, आप comment books में लिखिए इसके answer बाकि जो exercise ये question है, हम जल्द ही कोसिस करेंगे उसके लिए आपके लिए sold video बनातर के लेके आएं लेकिन मैं गुजारी साफ से यही करूँगा कि आप खुद कीजी exercise को दिक्कत आती है, तो comment books में लिखिए लेकिन बात में आपको sold जो lecture है वो भी दिये जाएंगे तो जुड़े रहें प्यारे विद्यार्थियों अपने आपको सुरक्षित रखिए घर पे रहें और अपने आपको करोना वाइरस जैसे बीमारी से दूर रखिए आज के लिए तना ही कल फिर मिलते हैं, आज की शाम के lecture में, thank you प्यारे विद्यार्थियों जैसा हमने morning में कहा था आपको कि हम जल ही carbon compounds का part 2 लेकर क्या आएंगे तो वो हमारे सामनी है हमने कहां पर छोड़ा था आपको saturated और non-saturated हिंदी बतायता हूं आपको saturated क्या होता है? संत्रीप्त, hydrocarbon और non-saturated होता है ऐसंत्रीप्त यह आप हिंदी वाले students हैं वो उनका comment था किसे आप हिंदी बता दीजी इसकी तो यह आपको बदायता हूं saturated means संत्रीप्त और non-saturated means होता है ऐसंत्रीप्त तो आप वहीं से हम दुबारा आगे start करते हैं अब हम करने जा रहे हैं carbon compounds part 2 के अंदर chemical properties of carbon compounds chemical properties यानि carbon compound के रहसाईने गुन धरम यह इंदी है इसकी chemical properties of carbon compounds तो dear students कौन-कौन सी property शो करते हैं carbon compounds property number one combustion इंदी में क्या बोलेंगे दहन यानि जितने भी carbon compound है वो oxygen की presence में जलते हैं और जलने के बाद जैसे हम methane को ले लेती हैं methane भी carbon compound है single bond वाला तो यह भी oxygen की presence में जलता है और जल करके carbon dioxide, water और heat तो produce होगी होगी light, heat and light यह आप लिख सकते हैं heat and light तो कोई भी carbon compound oxygen की उपस्तिती में जल कर carbon dioxide, gel, उश्मा और परिकास उत्पन करते हैं very simple reaction में आने आपके सामनी दे दी तो इसमें मेरी ख्याब में कोई दिक्कत नहीं है second property भी आ जाते हैं addition reaction काफ ही important है बहुत ही ज़्यादा important addition reaction इसी का दूसरा नाम hydrogenation reaction भी है hydrogenation confusion नहीं होना बिल्कुल भी hydrogenation बच्चे कहते हैं कि सर hydrogenation क्या है इसी यह कहते हैं भई या triple bond वाले पहली बाद तो यह कि वही करेंगी यह single bond वाले addition reaction नहीं करते यह question काफ ही important है competitive point of view से कि अगर आप से कोई पूछ ले चार option आपको दिये हैं कि इन में से कौन addition reaction करेगा तो वहीं देख लेना आप कि केवल double और triple bond वाले करेंगे single bond वाले नहीं करेंगे clear है यह बात तो addition में होता क्या है जैसे माल वहीं यह है ethene दो carbon double bond तो इसका नाम क्या होगा ethene तो addition reaction किसे कहते हैं double bond वाले triple bond वालों को मैंने अभी बताया था कि उन्हें कहते हैं unsaturated और single bond वालों कहते हैं saturated तो double bond वाले यानि unsaturated तो unsaturated को saturated में बतालना यानि double और triple वालों को single में बतालना क्या कहलाता है addition reaction यानि संकलन अभी के लिए दवी या तरिय आबंद वाले carbonic योगी को किस की presence में? nickel और hydrogen की presence में nickel और hydrogen की presence में इनको किस में बतालना? single bond वाले में बदलना वो क्या कहलाएगा प्यारे विद्यार की हो? addition reaction संकलन अभी के लिया जो आप वनस्पती घी है ना वो oil से बनता है यानि तेल से बनता है और इसी अभी के लिया से बनता है ये नोट कर रहे ना competitive examination point of view से अगर आप से पुछ ले कि कौन से अभी के लिया से वनस्पती घी बनता है तेल से तो आपने बताना है कि addition reaction यानि संकलन अभी के लिया clear ना ये बात अब next third substitution reaction तीसरी जो reaction यानि अभी के लिया शो करते है carbonic yogic वो है substitution reaction यानि हिंदे में बोलेंगा हम इसको परतीस था अपन अभी के लिया परतीस था अपन अभी के लिया अच्छा एक बात बताइए cricket match तो आप सभी देखते है ना आजकल तो चल नहीं रही है करोना की वज़े से लेकिन आप सभी देखते हैं तो आपने देखा होगा कि अगर मालोगे एक खिलाड़ी को चोट लग जाए fielding करते समय तो क्या होता है दस खिलाड़ी खेलते हैं या फिर एक खिलाड़ी और आ जाता है fielding करने के लिए बिल्कुल सही एक और आ जाता है जिसे हम बोलते है substitute तो वही है इस reaction का नाम भी है substitution reaction क्या होता है जैसे मालोगी है methane तो hydrogen है अगर इससे ज़्यादा कोई भी reactive element से हम reaction करवाएंगे suppose chlorine से करवाएंगे तो क्या होगा यहाँ पर carbon के साथ कितने hydrogen जुड़े हुए substitution reaction यानि कि वह है अभिक्रिया जिसमें कोई जो more reactive है वो less reactive को displace कर दे वहाँ से समझ में आ गए ना sunlight की presence में यह reaction हो सकती है तो यहाँ पर क्या बनेगा यहाँ कितने hydrogen रह जाएंगे तीन CH3 और चोते hydrogen की जगह पर क्या जुड़ जाएगा एक chlorine तो निकला कितना hydrogen एक hydrogen निकला और यहाँ दो chlorine थे एक जुड़ गया तो एक किसके साथ रहेगा hydrogen के साथ यानि HCL इसका नाम है chloromethane या methyl chloride भी आप इसको बोल सकते हैं और इस reaction को हम बोलेंगे substitution reaction clear है तो यह chemical properties थी carbon compounds की अब हम आगे बढ़ते हैं some important carbon compounds इस chapter में आपकी दो carbon compound है जो slabus में है तो एक है ethanol और एक है ethanol का डिसकस कर लेती है ethanol क्या होता है प्यारे विद्यार्थियों यह तरह से अगर मैं कहूंगी शराब ethanol का ही नाम है wine कह सकते हो आप इसको और इसका फार्मूला होता यह c2h5oh या इसको खोल के लिखेंगे तो ऐसे लिख सकते हो c3 c2oh जैसे मैंने आपको बताया था ना दो carbon है तो ethane और साथ में क्या जुड़ा हुआ है oh तो ethane plus all क्या बन गया ethanol इसी परिकार ethanol का जो नाम है यू पीसी ने मैंने आपको बताया है इसका यह मैंने एकठा लिख दिया दो carbon और 5 hydrogen c2h5 यह मैंने अलग करके लिख दिया दोनों बात एक ही है clear है तो ethaneol की properties कर लेते हैं आपको बताए यह wine है आम तोर पर इसकी properties क्या है कि यह lab के अंदर आम तोर पर इसका यूज किया टाए solvent की रूप में और जो lab के अंदर ethanole वह मता है denaturred alcohol है अब यह क्या है lab के अंदर जो alcohol use हो रहा है alcohol लाब के अंदर जो अल्कोहल यूज हो रहा है प्यारी विद्यारतिवी इसको समझाने के लिए मैं आपको एक चोटी सी कहानी सुना देता हूं जो आजकल बड़ी फेमस होई है न्यूजपेपर के अंदर हमें बड़ा दुक हुआ ये जानकर कि इरान के अंदर किसी ने सोसल म को पी लेंगे तो वाइरस आपकी बोडी में ठीकी नहीं पाएगा आप कोरोना वाइरस को खतम कर सकते हैं तो अनेको लोगों ने इस ब्रांती को सच माल लिया और मैथेनोल को पी लिया और बड़े दुक के साथ कहना पड़ा जी सैकड़ों लोग मारे गई अनेको लोग अ होता है हमारे लैब के अंदर जो अलकोहल आता है लोग उसको पी ना लें क्योंकि बहुत सस्ता आता है कोई एक साइस जूटी नहीं लगती यहां पर जो चारगुना आपको मिलता है वो लैब पर्फॉस के लिए आपको चारगुना कम मिलेगा तो उसको पीने से रोकने के गौर्समें क्या करती है उसम्ə ignorance को मिला देती है या copper sulfuraire को मिला देती है या पिरीडीम को मिला देती है और ऐसे alcohol को हम बोलते हैं विक्रीत alcohol अब हम करने जा रहे है chemical properties of alcohol यहनी आफिज़ी एक दृसमें तो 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 3-4 properties है वो हम discuss करेंगी नमबर बन है reaction with Kmno4 Kmno4 सी अभिकिरिया इस अभिकिरिया को हम oxidation भी कहते हैं oxidation of ethanol अक्सीकरण, हिंदी में अगर हम लिखेंगे तो या option भी लिख सकते हैं एथेनाल का अक्सीकरण या oxidation तो क्या होता है, जब हम एथेनाल की अभिकिरिया करते हैं KMNO4 के साथ KMNO4 क्या है Oxidation करवाता है इसका Oxidizing Ascent है यानि Oxygen देने वाला है इसके पास चार Oxygen है तो Ethanol को एक Oxygen दे देगा और Ethanol बदल जाएगा Ethanol में तो यह question कई वार आभी जाता है पेपर में कि Ethanol को Acid में कैसे बदलेंगे तो आपने वही दिखना है कि KMNO4 से reaction करवाएंगे यानि Oxidation करवा कर हम इसको इसको इसमें बदल सकते हैं दूसरी property reaction with sodium sodium से अभी किरिया बिल्कुल simple है बिल्कुल easy है यह है Ethanol यहाँ पर आप लिख देना नीचे जब भी आप reaction करते हैं उसका नाम जुरूर लिखे नीचे तो Ethanol की जब हम reaction करेंगे sodium से तो यह bone टूट जाएगा प्यारे विद्यारतियों और sodium इसके साथ जूट जाएगा क्या बनेगा CS3, CH2, O, N, A यह H निकल गया ना, यह देखी यहाँ पर H निकल गया H2 बेलस करने के लिए यहाँ पर दो लगा जेता हूँ, यहाँ पर दो और इसका नाम होता है sodium ethoxide तो आप क्या लिखोगे, कि जब Ethanol sodium से reaction करता है अभी करिया करता है, then sodium ethoxide is formed तो sodium ethoxide बनता है, बिल्कुल इसी नमबर 3 Sulfuric Acid से reaction, reaction with Sulfuric Acid Sulfuric Amal से अभी करिया Sulfuric Acid का फार्मूला क्या होता है, H2SO4 यहाँ पर मैं फिरे ही पार लिख देता हूँ, Ethanol Ethanol पता है ना, कितने कारबन है, 2 2 तो क्या होता, Ethan और OH लगा हूँ है, तो E-Cart के क्या करेंगे, All तो क्या बन गया, Ethanol किसके साथ reaction, H2SO4 से तो जब भी हम Ethanol के अंदर Acid डालते हैं Acid क्या करता है, इसमें से water निकाल देता है तो water निकलने के बाद क्या बचा Ethan यह बन गया Ethan, Ethanol से Ethan तो अगर हम इसमें Sulfuric Acid डालेंगे, तो Single Bond वाला बन गया, Double Bond यानि Saturated बन गया, Unsaturated हिंदी में बॉलेंगे, तो संत्रीट बन गया As-Sंत्रीट अगर Question Paper के अंदर, competitive में ताफिवार आता है कि संत्रीट हाइड्रोकार्बन को As-Sंत्रीट में कैसे बदलेंगे H2SO4 से Reaction करवा के Number 4 चो चोथी Reaction है वो Ethanol और इसके बाद जो मैं करवा हुआ Ethanolic Acid दोनों के लिए सेम है, क्योंकि हम दोनों की Reaction करवाने वाले है कि Ethanol की किसके साथ Reaction Ethanolic Acid के साथ Reaction with Ethanolic Acid Ethanolic Acid क्या होता है CH3COOH और दूसरी चीज़ हमने क्या लिए Ethanol CH3CH2OH तो वही होगा यहां से H निकल जाएगा, यहां से OH और बना क्या बाकी को जोड दीजिए CH3, COO इधर से जोड लेते हैं फिर CH2 और CH3 इसे कहते हैं Aster निकला क्या वोटर कई बार पेपर में सीधा ही आ जाता है कि What is Asterification Aster बनने की वीदी बताईए Aster करण किसे कहते हैं तो यह reaction आप लिख देना कि जब हम Ethanolic Acid और Ethanol की reaction करवाते हैं तो Aster बनता है उसे हम कहते हैं Aster करण पता कैसे चलेगा Aster बना है और अभी लगे हाथ हम कर लेते हैं Ethanolic Acid के बारे में भी Carbon का दूसरा compound आपके जो सलेबस में है वो है Ethanolic Acid Ethanolic Amal अब है क्या पहले इसको जान लीजिए Ethanolic Acid एक तरह से अगर Common Language में बताऊं तो सिर्का सुना होगा आपने जो अचार में डलता है या प्यास बगारा के उपर डाला जाता है ताकि लंबे समय तर चले होटल वाले डालते है तो ये एक सिर्का ही है अगर Ethanolic Acid में पानी मिला दे तो सिर्का अगर बिल्कुल भी पानी नहो तो उसे हम बोलते हैं Glacial Acetic Acid Ethanol को हम बोलते हैं बिना वोटर का जो Acid 100% Ethanolic Acid होता है उसे हम बोलते हैं Glacial Acetic Acid तो आप हम करने जा रहे हैं इसकी Chemical Properties Chemical Properties of Ethanolic Acid Ethanolic Acid के रसाइने गुन धरम तो कौन-कौन से किस से अभी करिया करता है जल्दी से फटा-फट एक तो वही कर लेते हैं Ethanol के साथ जो भी करवाई थी Same to same वही लिखनी है Aster बनना Reaction with Ethanol इसको मैं नहीं करवाँगा Second से स्टार्ट करता हूँ Aster बनेगा वही लिखना आपने जो भी last मैंने करवाई थी Second है sodium Reaction with sodium और तीनो एक जैसे यह तो एक साथ ही करवा देता हूँ Sodium Carbonate और Reaction with sodium Hydrogen Carbonate Sodium Hydrogen Carbonate से अभी करिया बिलकुल सिंपल है तीनो ही असान है और एक जैसी है सभी के अंदर एक ही चीज़ बनती है तो जब दी से देख लेज़े है पहले sodium के साथ अभी करिया किसकी? Aethenoic Acid की तो Aethenoic Acid की नमबर दो यह है Aethenoic Acid किस से करवा रहे हैं? Sodium से इसमें किस से करवा रहे हैं? Sodium Carbonate क्या होता है? Second chapter आप देख लीज़ेगा उसमें पता लग जाएगा आपको मैंने करवाया था sodium carbonate और इसमें किस से करवा रहे हैं? Sodium Hydrogen Carbonate से NaHCO3 तो तीनों में एकी चीज़ बनेगी H निकलेगा और N जुडेगा यानि कि इसका नाम है Sodium Athenoid Sodium Athenoid तीनों में यही चीज़ बनेगी Sodium Athenoid इसमें भी क्या बनेगा? Sodium Athenoid और इसमें भी क्या बनेगा? Sodium Athenoid तो एक याद करें, तीनों याद हो जाएंगे, clear है, इसको balance कर लेते हैं, क्योंकि हाइड्रोजम निकलेगा, यहाँ पे दो लगाईए, यहाँ पे दो, यहाँ पे दो और दिखा दीजिए कि हाइड्रोजम निकल रहा है, इसमें एक carbon dioxide निकलती है, इसमें भी साथ में carbon dioxide और water, और इसको balance करने की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पे दो लगाईए, इधर दो लगाईए, हो गया, balance हो गई, तो यह reaction थे किसके etheloic acid के, बिलकुल simple है, तीन तो last के same है, as it is, तो इनों में एक की चीज़ बनती है, तो प्यारे विध्यारतियों, अब हम very very important topic करने जा रहे हैं इ साबून की धुलाई प्रिक्रिया, साबून कपड़े कैसे साफ करता है, साबून या डिटर्जेंट, किसी का भी आ सकता है, बात एक ही जीज लिखना है, अगर दोनों में कुछ भी आता है, तो cringing action of soap, तो साबून कैसे धुलाई करता है, उसको समझने के लिए, आप पहले स साबून का structure समझे, साबून जो है, उसके दो सिरे होते हैं, उपर का सिरा कहलाता है, head यानि सिर, और नीचे का सिरा कहलाता है, tail यानि पूँच, जो head होता है, वो पानी में घुल जाता है, उसे हम बोलते है, hydrophilic, हिंदी में अगर मैं लिखूं तो जलरागी, तो सिर जलरा होता है, और पूँच होती है, hydrophobic, hydrophobic, यानि जलरोधी, clear है, तो जब हम साबून को कपड़े के साथ रगड़ते हैं, तो सभी जो सिर हैं, इसके वो बाहर की तरफ हो जाते हैं, देखी इस परकार से, और सभी की पूँच अंदर की तरफ हो जाती है, इस परकार से, तो ये जुरूरी है, साबून के क्लिंजिंग एक्शन को समझाने के लिए, क्या लिखोगे कि साबून के दो सिरे होते हैं, head and tail, head जो है, जलरागी यानि हाइड्रोफिलिक होता है, tail यानि जलरोधी, हाइड्रोफोबिक, इंग्लिस में लिखोगे तो, और जब हम साबून को कपड के साथ oil particle है, dirt है, grease है, गंदगी है, उससे चिपक जाती है, और कपड़े से अलग कर देती है, और इस परकार कपड़े क्या हो जाती है, साफ हो जाती है, और यह है cleaning action of soap, very important और बहुत easy, तो जो भी गंदगी चिपक होई है, कपड़े से उससे चिपक जाती है, और उसको खी साबुन जो है ना, खारे पानी से जात क्यों नहीं बनाती, hard water, hard water, खारे पानी से साबुन जात क्यों नहीं बनाती, तो प्यारे विद्यारतियों, उसके लिए में बतादू, खारे पानी होते है, calcium के salt या magnesium के salt, calcium chloride भी हो सकता है, sulfate भी हो सकता है, carbonate भी हो सकता है, कोई ने क या लिखना है खारे पानी में कैल्शियम या मैगनीशियम के लवन होते हैं यानि साल्ट होते हैं और जब हम कपड़े को दोते हैं खारे पानी में तो एगुलनसील यानि इनसोल्यूबल कैल्शियम या मैगनीशियम के साल्ट बनाते हैं कैल्शियम या मैगनीशियम के लवन बनाते हैं गुलन सील यानि नय गुलने वाले तो जब घुलेंगे नहीं तो कपड़े कैसे साफ होंगे पूरी साबून कटो हो जाएगे लेकिन कपड़े साफ नहीं होंगे क्योंकि यह क्या बनाते है एक बूलं सिल कल्शियम और मैगनेशियं के साल्ट यानी लउण जिस कारण से कपड़े साफ नहीं होते तो ये था हमारा आज का चेप्टर Carbon and It's Compound कल आपको important topic जो आप पूछ रहे ना बार बार की सर periodic table कब करवाने जा रहे हैं तो वही start करेंगे chapter number 5 periodic classification of element periodic table भी करवाएंगे आपको अच्छे से periodic classification of element तो तब तक आप यह कीजी exercise कीजी इसकी घर पे practice कीजी notebook तयार कीजी और जो भी चीज़ा ही आती है वो आप comment box में लिखिए लगे रहे हमारे साथ इस corona से जीतेंगे हम और साथ साथ अपने आपको पढ़ाई के साथ भी जोड़के रखेंगे अगर हिंदी में बात करें तत्वों का वर्गी करण तो देखी क्या था कि धर्ती के उपर जितने भी elements आना जो अब तक discover हुए हैं उसके परियास तो बहुत पहले से किये जाते रही हैं बहुत सारे विज्यानिकों ने कोशिश की कि तत्वों को इस परिकार से अरेंज करें ताकि उनकी study करना आसान हो एक जैसे तत्वों को एक साथ रखा जाए तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो डोब्राइनर वो scientist था जिसने एक जैसे तत्वों को एक साथ रखने की कोशिश की तो कोश्चन हमारा क्या बनता है कि डोब्राइनर के ट्राइड्स की क्या विशेश ताई थी अगर हिंदी में बोलें तो ट्राइड्स को हम बोलते हैं त्रिक तो डोब्राइनर के त्रिक की क्या विशेश ताई थी तो प्यारे विद्यार्थियों डोब्राइनर ने क्या किया उसने एक अलग ही फार्मूला निकाला उसने तीन-तीन अलेमेंट्स को एक साथ रखा देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं लीथियम, सोडियम और पोटेशियम को एक साथ रखा यहाँ पर कैल्शियम, स्टोंशियम और बेरियम को एक साथ रखा और यहाँ क्लोरिंग, ब्रोमीन और आयोडिंग को एक साथ रखा अब आप पुछने के एक साथ क्यों रखा क्योंकि उसे लगा कि यह तीनों ततव एक जैसे हैं यानि कि एक ही परिवार के सदश्य है तो उसने फार्मूला क्या बनाया, डूब्राइनर ने उसने कहा कि जो पहला ततव है, जैसे इसके अंदर पहला लिथियम है और जो तीसरा ततव है, तीसरा एलिमेंट है, पोटेशियम उसने कहा कि पहले और तीसरे element का ये जो मैंने आगे लिख रखा है 9 और 39 ये इनका प्रमाणू भार है Is it clear? प्रमाणू भार तो उसने कहा कि पहले और तीसरे तताओं के प्रमाणू भार का ओसत दूसरे के बराबर होगा ओसत कैसे निकाली जाते है दोनों को जोड़ करके दो से भाग कर देंगे तो 9 और 39 कितना होगा? 46 46 को दो से भाग करेंगे तो कितना आएगा? 23 आएगा और ये वास्तों के अंदर इसने जो फॉर्मूला लगाया वो सही साबित हुआ क्योंकि वास्तों के अंदर सोडियम का जो भार होता है वो 23 होता है तो इससे इसने आइडिया लगाया कि अगर किसी भी तीन तत्वों में पहले और तीसरे के परमानू भार का ओसत अगर दूसरे के बराबर है तो वो तीनों एक ही फैमिली के सदर्षे हैं तो कुल उसने नो तत्व बनाए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक, दो, तीन यानि तीन तीन उसने ट्राइड यानि त्रिक बनाए और हर ट्राइड में तीन तत्व थे यानि कुल तत्व कितने हो गए? नाइन आप बीच वाले का भी देख लीजिए पहला जो परमानु भार है 40.1 इसका 137.3 तो इनको जोड़िए और 2 से डिवाइड कीजिए 177.4 दो से डिवाइड कीजिए 88.7 और वास्तव में कितना होता है स्टोंशियम का 87.6 यानि कि इसका कैलकुलेशन यहां भी सही था और इधर भी इसका कैलकुलेशन सही था तो ये तीन समू के नो ततवों को अरेंज करने में काम्याब रहा था और यहां पर हमें मेली थी पहली सबलता जब हमने नो ततवों को एक साथ अबरगी गरीद किया था आज आप देखते हैं आदुनी कावर साजनी के अगर हम बात करें modern predictable की तो वहाँ 120 से जाए ततव arranged हैं बहुत ही symmetrical form में तो इस परिकार अगर हम लिखेंगे क्या कि डोब्राइनर के त्रिक के अनुसार उसने 3-3 ततवों के त्रिक बनाई उसके अनुसार पहले और तीसरे ततवों का परमानु भार का ओसत दूसरे के बराबर था is it clear? according to डोब्राइनर he arranged the element in order of their atomic mass so in his triad the average mass of first and third element is equal to second element ये क्या था डोब्राइनर का triad लेकिन कम्या क्या रही question ये भी आता है कि डोब्राइनर का जो triad था वो काम्याब क्यों नहीं हुआ वो इसे लिए काम्याब नहीं हुआ कि वो केवल 9 ही तो ततव बना पाया बाकी के बारे में तो इसने कुछ नहीं बताया आज धर्ती के ओपर इतने सारे ततव हैं 120 के आसपास discover किये जा चुके हैं पर बहुत सारे ऐसे हैं जो अभी तक discover होने बाकी हैं तो बाकी के बारे में कोई जानकार ही नहीं दे पाया यही इसकी कमी थी अगर कमी में आता तो आपने यहीं बताना है कि यह केवल 9 ही elements को बता पाया यानि केवल 3 ही triad यानि तरीक बना पाया उसके बाद number आता है new lands का new lands की अगर बात करूं में तो उसने भी इसके बारे में क्या लिखेंगे point बना करके लिखेंगा कि उसने तत्वों को उनके बढ़ते हुए प्रमानु भार के नुसार रखा increasing atomic mass किस परकार रखा तत्वों को he arranged the element in order of their increasing atomic mass उसने तत्वों को उनके बढ़ते हुए प्रमानु भार के नुसार रखा उसने कहा था कि धरते के ओपर कितने तत्व विद्यमान है 56 elements और इसके बाद और अधिक तत्वों की खोज नहीं होगी मैंने जितने कर लिए उतने ही रहेंगे उसके बाद कोई और scientist इससे जाना तत्व को नहीं खोज पाएगा ये किसने कहा New Land ने तो उसने कि क्या कहा था There are only 56 elements only sir No more elements will be discovered in future तीसरी जो चीज़ थी उसने क्या किया उसके जो octaves था उसने दिया था law of octaves अस्टक सिधान जो हम बात करते हैं डोबराइनर की तो उसने तीन-टीन elements को range किया था जबकि इसने अस्टक सिधान यानि 8 elements का सिधान दिया अगर हम calculate करते हैं तो 7 बनते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 आठवा ततव पहले के नीचे आता देखी यहाँ पर तीर ना तो उसने कहा था कि हर आठवा ततव अपने पहले ततव जैसा होगा यानि कि उसके प्रिवार का सदश्य होगा elements की जो table बनाई जाती है वो इसी अधार पर बनाई जाती है के एक जसे ततवों को एक साथ रखें तो Newlands ने भी वही कोसिस की थी के एक जसे ततवों को मैं एक साथ रखें तो उसने कहा था कि every eighth element every eighth element will be similar to first element हर आठवा ततव पहले element जैसा होगा उसकी property उसके गुणदरम पहले से मिलते जुलते होंगे ये कहा था Newland ने तो ये था Newland का सिद्धान अब कमिया क्या रही कमी नमबर एक limitation जिसे हम कहते हैं जिसके बारे में विज्ञानिकों ने कहा कि ये कमी इसने छोड़ दी limitations तो पहली तो यही रही कि इसने कहा था कि केवल 56 ततव है और आज हम जानते हैं कि इतने सारे ततव खोजे जा चुकी है इसने कहा था कि इससे जदा कभी खोजे ही नहीं जाएंगी दूसरी बात जो ये रही इसने केवल 56 इसके जो elements दे दे कि यहां पर मैं बता दूँ hydrogen, lithium, beryllium, borone, carbon, nitrogen, oxygen जो noble gases है जिने नाम लिख रहा हूं मैप यहां पर helium, neon, argon helium का नंबर 2 है neon का 10 है, argon का 18 है उसके बाद जिनान है इसके बारे में तो इसको बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी और ना ये कहीं पर दूसरी कमी यही रही कि इनके बारे में तो बिल्कुल भी नहीं पता था hydrogen, neon और argon इसका जिकर इसकी सारणी के अंदर कहीं नहीं है तो noble gases are not explained या not shown in his table उसने एक रिया गैसों को अपनी table के अंदर जगेन नहीं दी clear है बात यहां पर तीसरा यह है कि इसकी जो इसने ये जो सारणी बनाई यहां पर calcium तक तो ततवों के जो गुंदरम है properties है वो उपर वालों से मिलती है जैसे barilium, magnesium, calcium इनकी properties मिलती है lithium, sodium, potassium इनकी भी मिलती है hydrogen, fluorine, chlorine, chlorine इनकी भी मिलती है तो calcium तक तो ठीक था आगे वाली elements की properties आपस में एक दूसरे से नहीं मिलती थी यानि कि यह जो newlands का सिधान्ध है it will applicable only up to calcium यह calcium तक ही लागू होता है यह इसकी तीसरी कमी थी इसमें यह भी कहा कि अगर आपको इसको याद करना है तो आप एक musical term है सारे गमा पा दा नी और नी के बाद फिर क्या आता है सा आता है तो वही इसने कहा कि हर आठमा ततो पहले जैसा था तो सारे का माप पादा नीसा से हम इसको याद कर सकते हैं इस परिकार से भी जो newlands का अस्टरक्सी दान्थ है वो लागू होता है तो प्यारे विद्यार थी हो ये था newlands का अस्टरक्सी दान्थ कम्या भी मैंने आपको यहाँ पर बता दी उसके बाद बहे जबरदस periodic table आई जिसका नाम था mandleave mandleave periodic table mandleave अब हम इसके बारे में बात करेंगे mandleave तो डोब्राइनर और newland के बाद जो तीसरा प्रियास किया गया periodic table को बनाने के लिए वो बहुत ही बहुत ही अच्छा प्रियास था जो किया था mandleave ने और इस table को mandleave periodic table के नाम से जना जाता है प्यारे विध्यार्चियों पहले तो इसके विशेश्था है लिख ली जिए कि mandleave periodic table की क्या characteristics थी what are the characteristics of mandleave periodic table तो पहले तो आपको ये बता दूँ कि इसने भी तत्वों को उनके बढ़ते हुए प्रमाणु भार के नुसार रखा he arranged the elements in order of their increasing atomic mass उसने अपनी पूरी सार्णी बनाई और उस सार्णी के अंदर उसने आठ तो group बनाई ये खड़ी पंक्तियां जो है इन्हें वो कहता था group खड़ी पंक्तियों को क्या नाम देता था group और इस परिकार जो line है इन्हें वो देता था period क्लियर बात यहां पर ऐसी लाइनों को जो हम पड़ी लाइने कहते हैं इन्हें वो period का नाम देता था और जो standing lines है उन्हें वो कहता था group तो उसके नुसार उसने 8 group बनाई और 6 क्या बनाई 1,2,3,4,5,6,6 period बनाई clear और उसने कितने तत्तों खोजे 63 elements उसने इस periodic table के अंदर रखे new legs ने कितने रखे 56 और man leave ने कितने रखे 63 तो प्यारे भी द्यार थियो इस परिकार इसने पूरी जो सार्मी बनाई उसमें इसने फार्मूले भी बताए कि अगर इनके साथ oxides बनेंगे यानि oxygen जुडेगी तो क्या फार्मूला रहेगा hydrogen जुडेगी तो क्या रहेगा वो सब कुछ इसने explain किया अगर हम counting करें तो ये देखिए इसने पहले period की बात करें तो किवल hydrogen को रखा दूसरे के अंदर इसने 7 elements को रखा तीसरे में फिर 7 को रखा फॉर्थ में इसने doubling किया आप आप देख सकते हैं एक एक box के अंदर एक से ज़्यादा element को भी रखा ये इसकी कमिया थी अब आप कमियों के उपर discuss करते हैं तो limitations के साथ प्यारे दोस्तों एक और चीज में आपको बताना चाहूंगा ये जो चीज मैंने लिग रखी है R2O, R2O3 ये फार्मूले बताए थे इसने कि अगर ये oxygen से reaction करके oxide बनाएंगे तो फार्मूला क्या रहेगा तो पूरे के पूरे group का एक ही फार्मूला बना दिया इसने, R मतलब R की जगह पर आप hydrogen को रखिये तो ये बन जाएगा H2O यानि water, R की जगह अगर आप lithium को रखिये तो ये बन जाएगा Li2O, lithium oxide, R की जगह अगर आप sodium को रखिये तो Na2O, sodium oxide, तो ये फार्मूले इसने बनाए कि R means ये common सभी के लिए word यूज किया इसने R, तो य ये oxide का formula था और hydride का formula इसने पहले group के लिए बनाया R, H, R की जगह पर आप ये elements रख सकते हैं, तो सभी के लिए common formula बनेगा, अगर मैं आप से question में पूछ लूँ, कि medleev के अनुसार aluminium के oxide का formula बताए, तो इस group का formula इसने क्या बताया R2O3, तो R की जगह आप aluminium को रखिये तो formula क अबना AL2O3, क्लियर है ना, ये अगर आप से ये पूछ ले गाता है कि इसी में aluminium के hydride का formula बताए, तो hydrogen अगर जुडती है तो उसे hydride बनते हैं, और oxygen जुडती है तो oxide बनते हैं, तो hydride का formula इसने बताया RH3, तो अगर aluminium के लिए पुछा जाता है तो ये बन गया ALH3, क्लियर है एक और example देता हूँ, अगर वो आप से पूछ ले exam के अंदर कि fast forest के oxide और hydride का formula मेंडरिव के अगोर्डिंग क्या था, तो oxide का तो ये बताये इसने, R की जगह P को लिख लिए P2O5, और यहां पर hydride का R की जगह P लिख लिए P3, तो सभी के formula इसने उपर लिख दिये, कि oxide उसने लिखा, अब कम्यों की बात करते हैं, एक तो कमी ये थी कि ये जो element है, gallium है, germanium है, और यहां पर एक और है element secandium, ये element इसने बाद में discover किये, और इसने क्या नाम दिया, gallium को नाम दिया, eca aluminium, यानि कि इसको पता नहीं था कि कोई element aluminium के बाद खोजा जाएगा, तो gallium को नाम दिया, eca aluminium, यानि aluminium जैसा element, eca का मतलब होता है, ये जो name है, italic name मेरे हिसाब से, as it is गिया गया वहां से, तो eca means होता है, same, उस जैसा, तो aluminium जैसा, यानि कि gallium aluminium जैसा है, तो उसने कहा, कि इसको मैं eca aluminium कहूंगा, germanium silicon जैसा है, तो मैं इसे कहूंगा, eca silicon, तो ये इ इन elements के नाम दिये, सबसे main कमी जो थी, उसने hydrogen की positioning, केवल पहले period में केवल hydrogen को रखा, बहुत सारे scientist ने कहा, कि क्या करण है, नहीं explain कर पाया, तो number one, पहले period में केवल hydrogen को रखा, number two, केवल 63 elements जिसको पता थे, दूसरी कमी, तीसरी कमी, एक एक box में एक से ज़्यादा element को रख दिया, कमी नमर चार, इसे ये नहीं पता था, कि isotope क्या होते हैं, isotope होते हैं, जिनका atomic number same, यानि परमानु करमा, same होता है, और परमानु भार अलग लग होते हैं, उसके बारे में इसको बिल्कुल ज्यान नहीं था, चोथी कमी इसने कहा था, कि मैं बढ़ते हो, परमानु भ रखा, ये भी इसकी कमी थी, तो काफी सारे limitations थी, जिसके बाद mentally periodic table को भी नकार दिया गया, और एक और नई periodic table बनाई, जिसको आज सभी पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है, modern periodic table, तो अब हम उसी को discuss करने जा रहे हैं, modern periodic table, तो अब हम discuss करेंगे, modern periodic table, modern periodic table, जो वर्तमान में हम पढ़ते हैं, वो है modern periodic table, आधुनिक आवर्थ सारनी, तो पहरे दोस्तों, पहरे जिसकी विशेशता हैं लिखेजिए, modern periodic table में total 18 vertical lines हैं, जिने हम group या snoo कहते हैं, और 7 horizontal lines हैं, जिने हम बोलते हैं, period, या हिंदी में बोलते हैं, period भी बोल सकते हैं, आ total 18 group हैं, और 7 period हैं, जो पहला group period है, ये पहला period आप देख सकते हैं, ये वाला, इसमें दो ही elements हैं, second में 8 हैं, फिर third में 8 हैं, fourth के अंदर 18, fifth में 18, sixth में 32, और जो seventh हैं, उसमें भी 32 elements हैं, modern periodic table के हम बात कर रहे हैं, इसको कैसे याद करना हैं, पहले आप इसको जान लीजिए, और एक और बात, ये जो periodic table है, अब तक आपने पढ़ी, वो परमानुख भार के बढ़ते हुए करम में थी, according to increasing atomic mass, और ये जो table हम पढ़ रहे हैं, ये atomic number के according है, यानि परमानुख करमान के according है, तो हम start करते हैं, जो tenth का syllabus है, उसमें प्यारे भी द्यार कियो, पहली group, दूसर और तीन से बारा group, जिसे हम D group कहते हैं, ये आपके syllabus में 10th में नहीं है, तो हम 10 तक का कर रहे हैं, तो आप इसको छोड़ दीजिए, हम करेंगे पहला, दूसरा, और उसके बाद 13, 14, 15, 16, 17, 18, तो इनको याद करवा देंगे, एक दम बिल्कुल easy concept है, ट्रिक से मैं आपको य potassium, rubidium, cegium, frencium, आप इसको कैसे याद करेंगे, एक सोटकर ट्रिक बताएता हूं, प्यारे भी द्यारती हो, ली, lithium, ना यानि sodium, लीना की रब से फरियाद, very simple, अब नमबर टू, वियारिलियम, magnesium, calcium, stontium, barium, radium, अब आजकल के बच्चे माबाब से अनावशक डिमांड करते ह के ऊपर हमने इसको trick में बदल दिया, कि बेटा मागे car scooter, बाप की हैसियत नहीं है, तो बाप रोए, कि बेटा मैं कहां से लाकर के दूँ, ते इतने खवाय से लेक कैसे पूरी करूं, तो वही है माली trick, बेटा मागे car scooter बाप रोए, बैरियम, magnesium, calcium, stontium, barium, radium, 13th ग्रूप, इसकी ट्रिक क्या है बैंगन आलू गाजर इन थैलियम से थैला बैंगन आलू गाजर इन थैला अगली ट्रिक कार्बन सिलिकोन जर्मेनियम टिन लेड तो इसके लिए ट्रिक है कौन सी गीता स्नेहा परभा इन में से कौन सी गीता है कौन सी स्नेहा है कौन सी परभा है तो कौन सी गीता स्नेहा परभा नमर 15 नाइट्रोजन फास्फोरस आर्सेमिक एंट्रिमनी बिस्मित तो आप इसको याद कर सकते हैं नाना पार्टिकर एशिया में सबसे ब्रिलियंट वेरी इसी उस सोहन से तेल पूछो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्टेनीन फिर कल बरात आई अतुल की किसके आई अतुल की फिर कल बरात आई अतुल की और लास्ट वाले को रटने की जरूरत ही नहीं है उनका तो ट्यूनिंग ही सेम है हीलियं, नियान, आरगान, क्रिप्टान, जिनान, रेडान तो सभी क्या लास्ट में आनान आता है तो याद बहुत असानी से हो जाता है helium, neon, argon, krypton, ginon और redon तो ये elements हैं जो आपको 10 तक किस लेवस में करने हैं अब इससे question क्या आते हैं question आता है कि आप बताएं कि modern predictable में size यानि आकार, परमानू size atomic size की बात करते हैं तो atomic size किसी group में उपर से नीचे बढ़ता है या घटता है और जो period होता है वो होता है बाएं से दाई, देखी ये है period, बाएं से दाई अगर किसी चीज को हम study करते हैं तो उसे बोलते है period, अगर किसी को top to bottom study करते हैं तो उसे बोलते है group तो question ये आता है कि size बताएं group में उपर से नीचे बढ़ेगा कि घटेगा lithium का number 3 यानि कि दो electron पहले orbit में और एक अगले में तो देखी इसमें एक orbit था इसमें कितने हो गए दो, तो उपर से नीचे एक orbit बढ़ता चला जाता इसलिए size बढ़ जाता है और अगर बात आती है कि इधर क्या होगा size lap to right size तो आपने बताना है decrease होगा, घटेगा reason क्या बताना है due to increase in nuclear charge due to increase in effective nuclear charge भी लिख सकते हैं effective nuclear charge परमानु आवेस के बढ़ने से इधर से इधर size कम होता चला जाएगा और इधर से इधर size बढ़ेगा अब मैं आपसे question लेता हूँ, boron और carbon में किसका size बढ़ा है, इधर से इधर size घट रहा है न, तो boron से carbon का और कम हो जाएगा, तो boron का size बढ़ा है question इस परकार से आएगे, आपसे पुछ लिया, carbon और silicon में किसका size बढ़ा है, उपर से नीचे मैंने क्या आपता है size बढ़ता है, तो carbon से silicon का size बढ़ेगा, तो silicon का बढ़ा है, हर एक के अंदर इसी परकार से, बैरलियम और कैल्चियम में किसका बढ़ा है, कैल्चियम का, लीथियम और बैरलियम में किसका बढ़ा है, लीथियम का, मेरे साब से ये fact आपको clear हो गया होगा size, दूसरी चीज, metallic and non-metallic character, metallic यानि धात्विक गुण और non-metallic यानि एधात्विक गुण तो प्यारे दोस्तों धात्विक गुण, metallic character उपर से नीचे बढ़ता है ठीक है, और 20 से दाएं, घड़ता है clear है बात, और इसका उल्टा हो जागा non-metallic, उपर से नीचे घड़ता है और 20 से दाएं, बढ़ता है very simple clear, आगे बढ़ें metallic को आप electro positive भी बोल सकते हैं एक ही बात है, electro positive विदू धनात्मक तो अगर question में विदू धनात्मक आता है तो गबराईएगा नहीं, एक ही चीज़ है metals को क्योंकि electron छोड़ते हैं तो positive चार्ज आ जाता है, इसकि इनको electro positive कहते हैं, और non-metal को electro negative भी बोल देते हैं, तो paper में कुछ भी आता है, तो आपने confused नहीं होना विदू धनात्मक ता, अगर पूछ लिया जाए, तो वही लिखना है जो आपने non-metal, यानि या धातू के लिए लिखा clear ये बाद, आगे बढ़े अब तीसरी चीज़ अगर आपसे पूछ ले, तो मैं अगर आपसे पूछू मैंने बताया कि इधर से इधर non-metal बढ़ेंगे तो aluminium और chlorine में जादा non-metal strong कोन सा है, तो chlorine, क्योंकि इधर से इधर non-metal बढ़ रही है उपर से नीचे क्या बढ़ रही है metal nitrogen और bismith में कोन metal है bismith metal है, जादा strong कारण, वैसे nitrogen तो non-metal ही है, धातू है, कारण उपर से नीचे, जो धात्विक गून है metallic character है, वो बढ़ता है clear ना ये बात, ये important है periodic table most important topic है examination का नहीं, competitive examination का भी, तो ध्यान से कीजेगा आप तीसरी चीज़ हम करते है, valency संयोजकता तो इसके करने से पहले आप ये कर लीजिए, valence electron संयोजक electron संयोजक electron मतलब बाहर वाले में कितने electron है बाहर वाले कक्ष में तो प्यारे विद्यार्थित जैसा sequence है वैसे ही है, इसमें एक electron है, बाहर वाले में इसमें 2 है इसमें 3 है, 4 है, इसमें 5 है इसमें 6, इसमें 7, इसमें 8 करके दिखा लेता हूं आपको, suppose oxygen वो करके दिखा, तो oxygen का number 8 है ना तो पहले में कितने आए 2 तो दूसरे में कितने आए, कितने बचे टोटल 8 नमबर है, तो 6 बचे clear है बात, तो इनके सभी में 6 बचेंगे, इसके सब के बाहर वाले में 7 बचेंगे तो अगर valence electron की बात करें तो बाएं से दाएं क्या हो रहे है बढ़ रहे है बाएं से दाएं और उपर से नीचे सब के सेम है इनके सब के बाहर वाले में 1 है इसके सब के बाहर वाले में 2 है आउटरमस्ट ओर्बिट में 2 ही electron है इसके 3 है, तो उपर से नीचे valence electron क्या रहेंगे, सेम रहेंगे clear है बात यहाँ पर अब चोथी चीज़ है valence संयोजक्ता बिल्कुल ईजी है प्रियोडिक्टेबल, बिल्कुल नहीं गवराना संयोजक्ता तो संयोजक्ता मैंने आपको बताया था कि 4 तक तो valence electron और valence सेम रहते हैं इसका valence electron एक संयोजक्ता यानि valence भी एक इसमें valence electron दो valence भी दो, इसमें 3 तो 3 4 तो इसमें valence भी 4 लेकिन जब 4 से ज़्यादा electron होते हैं बाहर वाले कक्षमी, तुने 8 में से minus करना पड़ता, 8 में से 5 गए तो इसकी valence 3, 8 में से 6 गए valence 2, 8 में से 7 गए valence 1, और 8 में से 8 गए valence 0, तो अगर हम बात करें, 20 से दाएं, valence पहले बढ़ेगी 14 तक, और बाद में क्या होगी, घटेगी देखो पहले क्या थी 1, फिर 2 फिर 3, फिर 4, फिर 3, फिर 2 फिर 1, फिर 0, तो पहले बढ़ेगी फिर घटेगी, और उपर से नीचे valence सभी की एक है, इसमें सभी की दो है, इस ग्रूप में सभी की 3 है, तो उपर से नीचे क्या रहती है सेम रहती है, तो ये था periodic table और 10 तक के question, इसको अच्छे से कीजिए, याद कीजिए, notebook में note कर लीजिए, मेरे असाब से आपके सफिशेंट है, एक्जाम के दर आप अच्छा स्कोर करेंगे, लगे रहे ये कोरोना से जीत आसिफ कीजिए, stay at home, work at home Thank you very much